हेलो बच्चों, तो कैसे हैं आप लोग? लास्ट लेक्चर में हमने प्योर रोलिंग मोशन का कंसेप्ट समझा था on a horizontal surface. Horizontal rough surface पे आप किसी भी पॉइंट पे फोर्स लगा सकते हैं, वो रोलिंग मोशन स्टार्ट करेगा। सर हमने रोलिंग मोशन स्टार्ट कराया था इंक्लाइंड प्लेन पे, तो हमें फोर्स लगाने की कोई जरूरत नहीं थी। हाँ बिल्कुल, आपने नहीं लगाया था, तो किसने लगाया था इस पे फोर्स? इस पे तीन एजेंट थे फोर्स लगाने वाले। एक था ग्रेविटेशनल फोर्स एमजी नीचे, नॉर्मल ऊपर, और फ्रिक्शन भी था। बिना फ्रिक्शन के स्मूथ, सॉरी, बिना फ्रिक्शन के इंक्लाइंड प्लेन पे आप रोलिंग मोशन स्टार्ट नहीं कर सकते। एमजी और नॉर्मल दोनों यहां से पास कर रहा था। सर हम ही फोर्स लगा लेते तो, हाँ आप अगर एक्सटर्नल फोर्स लगाते तो हो सकता था प्योर रोलिंग मोशन यहां पे स्टार्ट हो जाए। एक्सटर्नल फोर्स आपको लगाना पड़ता, बिना एक्सटर्नल फोर्स के pure rolling motion in smooth inclined plane पे स्टार्ट आप नहीं कर सकते, ठीक है ना। तो देखो यहां पे आपने कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगाया था, तो ये मोशन में आया कैसे? ये मोशन में आया था एमजी का एक कंपोनेंट सेंटर ऑफ मास पे इस डायरेक्शन में लगा था। भाई दो कंपोनेंट होते हैं एमजी के, वर्टिकली डाउनवर्ड एमजी लग रहा है, लेकिन जो वाई एक्सिस पे वर्टिकल एमजी डाउनवर्ड लग रहा है इसका कोई मीनिंग नहीं है। क्यों सर? क्योंकि अगर मोशन करेगा तो अलोंग द इंक्लाइंड प्लेन करेगा, इसलिए हमेशा ही इंक्लाइंड प्लेन पे हम एमजी का एक कंपोनेंट लेके देखते हैं कि इसकी वैल्यू इधर कितनी है। अब HORIZONTAL SURFACE पर रख दिया। HORIZONTAL SURFACE पे क्या होगा कि ग्रेविटेशनल फोर्स की वैल्यू नीचे लगेगी और मोशन इसका हो सकता है एक्स एक्सिस में। आपको पता है y का फोर्स x में कुछ नहीं करा सकता। हाँ सर ठीक है, y का फोर्स x में कुछ नहीं करा सकता। तो चलो आ जाओ इधर, हमने एक सॉलिड सिलेंडर ले लिया जिसका मास m है, रेडियस r है, उसके सेंटर ऑफ मास से h हाइट पे फोर्स लगाया है और h is r by two, h height पे फोर्स लगाया है and h is r by two, coefficient of friction भी म्यू है। तो अगर ये प्योर रोलिंग मोशन करता है तो इसका एक्सेलरेशन, सेंटर ऑफ मास का acceleration, angular acceleration and friction की वैल्यू बताएं। अब मैंने दो तरीके बताए इसको सॉल्व करने के, कौन कौन से सर? तो एक मैंने नॉर्मल मेथड बताया है जो आप ट्रांसलेशनल एंड ROTATIONAL MOTION का कंसेप्ट यूज करेंगे, और दूसरा डायरेक्ट आंसर लिखना भी सिखाया है। तो आइए ट्रांसलेशन एंड रोटेशन के कंसेप्ट से इसको समझे। मान लो कि फोर्स आगे अप्लाई किया और फ्रिक्शन साहब पीछे लगा, फ्रिक्शन तो कहीं भी लग सकता है सर, हमने पीछे मान लिया, अगर पॉजिटिव आया तो पीछे, अगर मेरा फ्रिक्शन निगेटिव आ रहा है यहां पे पीछे लगाने से तो आगे लग रहा होगा। ट्रांसलेशनल मोशन का इक्वेशन लिखेंगे तो F आगे की तरफ फोर्स, एफ आर पीछे की तरफ is equal to M into A C M. किसी भी बॉडी पे आप फोर्स कहां लगा रहे हो इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता, हाइट एच बाई टू पे लगाओ या सेंटर ऑफ मास पे लगाओ, नीचे लगाओ, ऊपर लगाओ, कहीं भी लगाओ, वो सेंटर ऑफ मास का ही एक्सेलरेशन देगा। ये मैं आपको कई बार समझा चुका हूं, ठीक है। अगर ये प्योर रोलिंग मोशन कर रहा है, प्योर रोलिंग मतलब नो स्लिपिंग, नो स्लिपिंग के लिए ट्रांसलेशन की वजह से जितना एक्सेलरेशन आगे आएगा इस पॉइंट का। ट्रांसलेशन की वजह से उतना ही एक्सेलरेशन आगे आएगा जितना सेंटर ऑफ मास का आगे है। सेंटर ऑफ मास का एसीएम तो कहोगे इसका इस पॉइंट का ट्रांसलेशन की वजह से एसीएम। और रोटेशन अगर अल्फा से हो रहा है तो अल्फा से रोटेशन होने की वजह से इस पे पीछे लगेगा आर अल्फा, है ना, इसका एक्सेलरेशन पीछे की तरफ होगा, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन ROTATIONAL MOTION की वजह से आर अल्फा, आर अल्फा। ये इक्वेशन नंबर टू हो गया। Equation number third ROTATIONAL MOTION के लिए अप्लाई करेंगे। और ये रोटेट कर किसके अबाउट रहा है? सेंटर ऑफ मास के अबाउट सर। चलो सेंटर ऑफ मास के अबाउट टॉर्क लिखते हैं, तो टॉर्क लिखेंगे F into R by two, clockwise है, चलो ठीक है, प्लस फ्रिक्शन भी का भी torque clockwise F into R, friction तो अभी भी कॉन्टैक्ट पॉइंट पे लग रहा है जो सेंटर ऑफ मास से आर डिस्टेंस पे, is equal to I alpha. Alpha की वैल्यू ए बाई are रख सकते हैं और यहां से आर कॉमन निकल के इधर चला जाएगा, तो इसको आप लिख सकते हैं F by two plus F R. अच्छे समझना बेटा, बाकी तुम समझना ही है, बस आंसर नहीं निकालना है यहां से। आंसर निकालने का तरीका तो मैंने तुम्हें सिखाया हुआ है। बहुत सारे बच्चे ऐसे सोच रहे होंगे क्या सर क्या कर रहे हो, सीधा आंसर लिखो, लेकिन ये करना जरूरी है क्योंकि बेसिक है। अच्छे सवाल, मतलब <laughs> अच्छे सवाल क्या, ये आना चाहिए आपको, है ना, बोर्ड भी देना होगा तो तुम्हें आना चाहिए। हम्म, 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 हम्म। ये हो गया आपका आई ए बटा आर स्क्वायर, ये ultimately third equation of motion. First को और थर्ड को आप ऐड कर दें, यहां से ऐड करके रिजल्ट लिखे डायरेक्ट। जब आप ऐड करेंगे फर्स्ट को और थर्ड को, देखो minus F R plus F R cancel हो जाएगा, F plus F by two, तो थ्री एफ बाई टू, देख Ramlal, F plus F by two, अरे भाई ये रहा फर्स्ट और थर्ड, इसको ऐड कर रहा हूं। इधर ए कॉमन निकल जाएगा, ये भी सेंटर ऑफ मास का एक्सेलरेशन है, तो आई बटा आर स्क्वायर प्लस एम, तो ये हो जाएगा आपका is equal to A C M बाहर निकल जाएगा, I plus I by O M plus I by R square, M plus, अरे भाई इसको ऐड कर रहा हूं भाई भाई भाई, एम बाहर, सॉरी ए सी एम बाहर, तो M plus I by R square. चलो ठीक है, तो सेंटर ऑफ मास का एक्सेलरेशन कितना आ गया, three F by two divided by M plus I by R square. कल मैंने लास्ट लेक्चर में यही तो सिखाया था, क्या सिखाया था कि ऐसे देखो, यहाँ पे वेलोसिटी जीरो, यहाँ पे वेलोसिटी we और यहाँ पे वेलोसिटी होता है थ्री we by two. तो जो वेलोसिटी का फ्रैक्शन है उसी को उठा के डायरेक्ट आंसर लिख सकते हो। वेलोसिटी का फ्रैक्शन कितना है, तो यहाँ पे होता है v, यहाँ पे होता है टू we, आधे पे होता है थ्री we by two. तो डायरेक्ट आप लिख सकते थे वेलोसिटी के फ्रैक्शन के फ्रैक्शन में फोर्स आ जाएगा, तो थ्री एफ बाई टू बटा ट्रांसलेशनल मास इसका m plus rotational mass solid cylinder है, मतलब डिस्क जैसा हो गया, M R square by two into R square, R square से आर स्क्वायर कैंसिल होगा, ये होगा आपका three F by two divided by M plus M by two, three M by two. अरे यार ये कट रहा है थ्री बाई टू से थ्री बाई टू, हाँ तो कट जाएगा। तो सेंटर ऑफ मास का एक्सेलरेशन आ गया एफ बाई एम।
सेंटर ऑफ मास का एक्सेलरेशन आ गया एफ बाई एम, ये सेंटर ऑफ मास का एक्सेलरेशन है। तो एंगुलर एक्सेलरेशन क्या होगा? Alpha is equal to A by C R, alpha is equal to A by R. इसका एंगुलर एक्सेलरेशन निकालना बहुत आसान है, alpha is equal to A by R मतलब एफ बाई एम आर, ओहो हो, एफ बाई एम आर। ठीक है सर, यहां तक तो समझ आया। अब एक बात बताओ, फ्रिक्शन कितना लगेगा? चलो फ्रिक्शन देखें, फ्रिक्शन देखें तो कौन सा इक्वेशन यूज करोगे बेटा? चलो ये कर लेते हैं, एफ माइनस एफ आर बराबर M A. Using first equation, using first equation, first equation, आगे की तरफ फोर्स लग रहा है एफ, पीछे की तरफ लग रहा है F R, F minus F R बराबर M A, F minus F R is equal to M A. A की वैल्यू है एफ बाई एम, तो यहाँ पे ए को रख दो एफ बाई एम, तो M F by M, M से एम कैंसिल होगा, एफ माइनस एफ आर बराबर एफ, माइनस एफ आर को इधर ले जाओ, एफ को इधर ले जाओ, F minus F, F minus F zero, hence F R is equal to zero. Sir mu तो है, म्यू है, लेकिन इक्वेशन को सॉल्व करने से ऐसा महसूस हो रहा है कि फ्रिक्शन जीरो है। मतलब यहां पे अगर मैं आर, आर बाई टू पे एग्जैक्टली फोर्स लगा दूं तो फ्रिक्शन की वैल्यू जीरो आएगी, और ये हमें पहले से पता था। ये क्वेश्चन मैंने बनाया ही ऐसे कि फ्रिक्शन की वैल्यू जीरो है। सर कैसे? लास्ट लेक्चर में ही तो सिखाया था। अब ये सोचो कि मैंने तुम्हें क्या सिखा दिया, ये महसूस करो, इस बात को महसूस करो, सोचो कि मैंने तुम्हें क्या सिखा दिया। सर क्या मैंने तुम्हें यह सिखाया कि इस सवाल का पूरा सॉल्यूशन, इस सवाल का पूरा सॉल्यूशन मेरे दिमाग में पहले से ही था और तुम्हारे दिमाग में भी था। कैसे? तो मैंने बताया था, मैं फोर्स सेंटर ऑफ मास से वहां लगाऊं, मैं फोर्स सेंटर ऑफ मास से उस हाइट पे लगाऊं, height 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 metre radius metre, उस हाइट पे लगाऊं, उस हाइट पे लगाऊं, रेडियस के कंपेयर में हाइट को कंपेयर कर रहे तो रेडियस आएगा। देखो हाइट है तो हाइट को मास से कंपेयर करोगे नहीं, हाइट को मोमेंट ऑफ इनर्शिया से कंपेयर करोगे नहीं, तो हाइट को किससे कंपेयर करोगे? रेडियस से। तो मैं उस हाइट पे लगाऊं जहां h is equal to R, लेकिन आर कितना? मोमेंट ऑफ इनर्शिया के फ्रैक्शन के बराबर, मोमेंट ऑफ इनर्शिया के फ्रैक्शन के बराबर। सेंटर ऑफ मास से उस हाइट पे लगाओ, सेंटर ऑफ मास से उस हाइट पे लगाओ जिसका, जिसका हाइट मोमेंट ऑफ इनर्शिया के फ्रैक्शन इंटू रेडियस के बराबर हो, और solid cylinder, solid, solid cylinder disc होता है, और डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है M R square by two, मतलब one by two M R square. तो एम आर स्क्वायर हटाओ, one by two, one by two, one by two में आर चिपका दो, एम आर स्क्वायर हटाओ, वन बाई टू, जो moment of moment of inertia का फ्रैक्शन है, मल्टीप्लायर है, वो उठा के रेडियस चिपका दो। उतने हाइट पे अगर फोर्स लगाओगे तो फ्रिक्शन जीरो ही लगेगा, चाहे तुम कुछ भी उठा के सॉल्व कर लो। तो फ्रिक्शन आगे कब लगता है? ऊपर ऊपर आगे होता है, नीचे पीछे होता है, ऊपर ऊपर आगे नीचे पीछे, ऊपर आगे नीचे पीछे, याद कर ले भाई। अगर यहां पे फोर्स इस एच आर बाई टू से ऊपर लगाता, इस आर बाई टू से ऊपर लगाता, तो फ्रिक्शन आगे, अपने आप आगे, ये मैंने प्रूफ करके दिखाया था तुम्हें एकदम आसानी से। और नीचे लगाता तो पीछे। और हमारे पास यही चार पांच ऑब्जेक्ट होते हैं और उनका मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमें याद रखना ही होता है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया याद है, मतलब सब कुछ याद है।
खत्म कहानी। फील आया इस बात का। अब हम रोलिंग मोशन के और अच्छे सवाल करेंगे, लेकिन उससे पहले हमें ANGULAR MOMENTUM थोड़ा समझना पड़ेगा। क्या समझोगे? ANGULAR MOMENTUM, what is linear momentum? सबसे पहले ये बताओ कि लीनियर मोमेंटम क्या होता है। लीनियर मोमेंटम होता है quantity of motion contained in a body. जैसा कि याद हो मैंने तुम्हें समझाया था जब मोमेंटम, तो एक एग्जांपल दिया था कि मान लो एक ऑब्जेक्ट चल रहा 1 सेंटीमीटर पर सेकंड से, एक ऑब्जेक्ट चल रहा 1 सेंटीमीटर पर सेकंड से, 1 सेंटीमीटर पर सेकंड कैसा हुआ? चल रहा हूँ मैं, मैं पता ही नहीं चल रहा मैं चल रहा हूँ, देखो चल रहा हूँ, लेकिन मेरी स्पीड बहुत कम है। अगर उसको रोकना है तो बहुत आसानी से उसको रोका जा सकता है क्या? अभी भी आपका जवाब होगा कुछ रामलाल टाइप अभी भी होंगे, बोले हाँ सर ट्रेन हुआ तो नहीं सर, ट्रेन को कैसे रोक लेंगे, चाहे वो पॉइंट वन मिलीमीटर पर सेकंड से भी चलेगा तो उसको चलता रहेगा, उसको हम नहीं रोक सकते। अरे खुद से हाथ लगा रोकना है, ऐसा नहीं कि ड्राइवर को बोलो कि ब्रेक लगा दो, ऐसा नहीं। रोकना मतलब आपको खुद जाके ऐसे रोकना है। अच्छा क्यों नहीं रोक सकते? क्योंकि मास बहुत ज्यादा है। अच्छा अगर मास बहुत कम कर दूं एक ऑब्जेक्ट का, बहुत कम कर दूं, मान लो 100 ग्राम नहीं 0.1 ग्राम का ऑब्जेक्ट है, उसको रोक लोगे क्या? अगर वो बुलेट हुआ तो, तो नहीं रोकेंगे। क्यों नहीं रोक पा रहे? क्योंकि अमाउंट ऑफ मोशन इसमें बहुत ज्यादा है, अमाउंट ऑफ मोशन इसमें बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा अमाउंट ऑफ मोशन है। अच्छा अमाउंट ऑफ मोशन ज्यादा होने की वजह से आप नहीं रोक पाएंगे। Very good. Amount of motion का मतलब क्या होता है? मोमेंटम। मोमेंटम का मतलब क्या होता है? Mass into velocity. असल में मोशन कितना होगा वो वेलोसिटी डिसाइड करता है। सुनना ढंग से, एकदम फील के साथ पढ़ा है। मोशन कितना होगा वो वेलोसिटी डिसाइड करता है, लेकिन उस मोशन को झेल पाने की, आ, रखने की कैपेसिटी मास डिसाइड करता है। एक पतला दुबला सा आदमी दौड़ा चला रहा और एक मोटा आदमी दौड़ा चला रहा सेम स्पीड से, क्या दोनों में मो-, मो-, मोशन सेम है? स्पीड सेम है, क्या दोनों में मोशन सेम है? ना, दोनों की स्पीड अगर सेम है तो जिसकी मास ज्यादा है उसमें मोशन ज्यादा है। कैसे? रोक के देख ले, रोक के देख ले, उसको तुम्हें नहीं समझ में आ रहा तो उसको मोशन के खत्म करके देखो, दिक्कत आएगी, है ना। तो मोशन किसी बॉडी में कितना है ये डिसाइड होता है कि मोशन का क्वांटिटी वेलोसिटी डिसाइड करता है और मोशन कंटेंट रखने की क्षमता मास डिसाइड करता है। इसलिए मोमेंटम कहते हैं M into V, quantity of linear motion content in a body. उसी तरीके से रोटेशनल मोशन के लिए हमने डिफाइन किया है, uh, amount of rotational motion, amount of rotational motion content in a body is called angular momentum. किसी बॉडी में रोटेशनल मोशन कितना है उसके अमाउंट को हम कहते हैं ANGULAR MOMENTUM। बहुत आसान सा डेफिनेशन है। किसी बॉडी में रोटेशनल मोशन कितना है उसके अमाउंट को हम कहते हैं, उसके अमाउंट को हम कहते हैं ANGULAR MOMENTUM. मान लो अगर प्योर रोटेशन की बात करें अपन, ये लो, ये प्योर रोटेशन की बात करें, मान लो ये ऑब्जेक्ट है, यहाँ पे तुम्हें दिख रहा होगा ब्लैक कलर का ये, ये ऑब्जेक्ट, इसको मैं ऐसे ऐसे घुमा रहा हूँ, रोटेशनल मोशन है, है ना, सर्कुलर पाथ पे चलता हुआ दिख रहा है आपको, अच्छा सर ROTATIONAL MOTION है। अब बताओ तो सर ROTATIONAL MOTION कम हो गया, कम हो गया, कम हो गया, कम हो गया, तो इसमें ROTATIONAL MOTION की क्वांटिटी अभी कम है, देखो ROTATIONAL MOTION की क्वांटिटी कम है। अब बताओ अब ROTATIONAL MOTION की क्वांटिटी ज्यादा है, तो ROTATIONAL MOTION किसी बॉडी में कितना है उसको हमने ANGULAR MOMENTUM से डिफाइन किया। ठीक है सर। अब एक सवाल है मेरे, मेरे आ, मतलब मुझे पूछना है आपसे, एक सवाल है। मान लो ये ऑब्जेक्ट है एम मास का और वो we velocity से चल रहा, कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रहा, वेलोसिटी लिख लेता हूँ नहीं तो तुम स्पीड समझ लोगे। जैसे मैं वेलोसिटी कांस्टेंट बोलूं तो स्पीड भी कांस्टेंट और डायरेक्शन भी कांस्टेंट। तो एक ऑब्जेक्ट, एक ऑब्जेक्ट जिसका मास है एम, वो कांस्टेंट वेलोसिटी से स्ट्रेट लाइन पाथ पे चल रहा, स्ट्रेट लाइन पाथ पे चल रहा। अब मैं अगर आपसे पूछ दूं इसका मोमेंटम कितना है, तो आप मोमेंटम बोलेंगे सर एम और वी, एम वी मोमेंटम। इसका मोमेंटम अगर आपसे पूछा जाए तो आप बोलेंगे एम भी, कोई बुराई नहीं है। ठीक है सर, एम भी। अच्छा, <clears throat> अब मैं अगर आपसे पूछूं इसमें ROTATIONAL MOTION कितना है, बताओ इसमें ROTATIONAL MOTION कितना है, ROTATIONAL MOTION, ROTATIONAL MOTION, ROTATIONAL MOTION जितना ज्यादा होगा ANGULAR MOMENTUM उतना ज्यादा होगा। ROTATIONAL MOTION कितना है, तो बोलेंगे सर ये तो स्ट्रेट लाइन पाथ पे चल रहा है, इसमें रोटेशन है ही नहीं। हाँ या ना, बोलो ध्यान से, हाँ या ना। हाँ सर बिल्कुल सही बात है, कोई बुराई नहीं है। एक ऑब्जेक्ट, एक ऑब्जेक्ट अगर स्ट्रेट लाइन पाथ पे चल रहा है, मैं यहां से देख रहा हूं स्ट्रेट लाइन सीधा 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 जा रहा है, तो उसमें कहां से आया ROTATIONAL MOTION? वो तो प्योर ट्रांसलेशन है ना, ये तो वन डी मोशन है ना साहब। हाँ बिल्कुल स्ट्रेट लाइन पे चल रहा है, ये वन डी मोशन है। वन डी मोशन को रोटेशन कैसे बोल सकते हैं, रोटेशन है ही नहीं, तो इसमें ANGULAR MOMENTUM क्या होगा, जीरो होगा सर। गलत जवाब। देखो कोई भी चीज स्ट्रेट लाइन पाथ पे चल रहा, सर्कुलर पाथ पे चल रहा है या प्रोजेक्टाइल पाथ पे चल रहा, उसके चलने के कैपेसिटी के साथ साथ इस बात पे डिपेंड करता है कि आप देख कहां से रहे हो। देखने का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। मैं काइनेमेटिक्स के पहले लेक्चर से आपको यही समझाते आ रहा हूं कि आपको क्या दिखेगा वो इस बात पे डिपेंड करता है कि आप कहां से देख रहे हो, ऊपर से देख रहे हो कि नीचे से देख रहे हो। ऊपर से देखोगे कुछ और दिखेगा, आगे से देखोगे, पीछे से देखोगे, तो तुम्हें क्या दिखेगा वो डिपेंड करता है कि आप कहां से देख रहे हो, क्या देखना चाहते हो। अब अच्छे से फील करना इस बात को, मजा आ जाएगा। यहां पे फील करना बेटा, मजा आ जाएगा। ये देखो, मान लो कि तुम यहां बैठे, ये ऑब्जर्वर है ए, और तुम इसको देख रहे, इस पार्टिकल को देख रहे हैं, ये पार्टिकल तुम्हारे आँखों के सामने सीधा सीधा जा रहा, सीधा एकदम जा रहा। तो अभी t is equal to zero पे मान लो पार्टिकल है, t is equal to zero पे, t is equal to one पे पार्टिकल यहाँ है, t is equal to two पे पार्टिकल यहाँ है, t is equal to three पे पार्टिकल है। तो तुम्हें पार्टिकल का जो पोजीशन वेक्टर है उसकी लेंथ बढ़ती दिखाई दे रही, पार्टिकल के पोजीशन वेक्टर की लेंथ बढ़ती हुई हमेशा दिखाई दे रही। अभी तुम बोलोगे सर थोड़ा सा ऑब्जर्वर को नीचे कर लेते हो, थोड़ा सा ऑब्जर्वर नीचे कर लेते हैं, एकदम यहीं पे है उसका आंख, यहीं पे आंख उसका। तो इस ऑब्जर्वर के रिस्पेक्ट में बेटा फील करना थोड़ा सा कि t is equal to zero पे इसका पोजीशन वेक्टर देखो यह था, t is equal to zero पे इसका जो पोजीशन वेक्टर था वो ये था। जैसे t is equal to one हुआ पोजीशन वेक्टर ये हुआ, जब t is equal to two हुआ पोजीशन वेक्टर ये है, जब t is equal to three है तो पोजीशन वेक्टर ये है। मतलब असल में हो क्या रहा है, पोजीशन वेक्टर की लेंथ बढ़ रही है, ये पोजीशन वेक्टर घूम नहीं रहा। और रोटेशनल मोशन तभी डिफाइंड होता है जब पोजीशन वेक्टर अपने, अ, डायरेक्शन को चेंज करे। बेटा फील करना इस बात को, देखो कोई भी चीज का फॉर्मूला बताना बहुत आसान है, लेकिन उसको फील करा के वो फॉर्मूला कैसे आया उसको बताना बहुत मुश्किल है। तो कभी भी मैं फॉर्मूला नहीं लिखता किसी चीज का, अगर आपको याद हो तो। मैं आपको पहले फील कराता हूं पूरा, तो ध्यान से देखो। मान लो सर्कुलर मोशन की बात करें, किसकी बात करें, सर्कुलर मोशन की। यहां पे एक पार्टिकल रहा एम मास का और वी वेलोसिटी से चल रहा, तो इस ओरिजिन के रिस्पेक्ट में ये उसका पोजीशन वेक्टर है। यहां से पार्टिकल यहां पहुंचा तो उस पोजीशन वेक्टर का डायरेक्शन जितना चेंज हुआ उसी को रोटेटेड बाय एंगल को हम कहते हैं एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। तो जब तक पोजीशन वेक्टर अपनी डायरेक्शन को चेंज ना करे तब तक change in, uh, sorry, change in angular position नहीं आएगा। पोजीशन वेक्टर जितने एंगल से घूम जाता है उसी को एंगुलर डिस्प्लेसमेंट कहते हैं। और जैसे ही एंगुलर डिस्प्लेसमेंट आया तो रोटेशनल मोशन आया, रोटेशनल मोशन आया तो angular momentum आया, रोटेशनल मोशन आया तो angular momentum आया। बिना रोटेशनल मोशन के angular momentum डिफाइन नहीं कर सकते आप। और रोटेशनल मोशन कैसे होगा ये कैसे पता चलेगा? जब पार्टिकल घूमेगा। पार्टिकल कब घूमेगा? तो जब उसका पोजीशन वेक्टर डायरेक्शन चेंज करेगा, और पोजीशन वेक्टर जितने एंगल से डायरेक्शन चेंज करेगा वही होता है एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। साफ साफ शब्दों में समझ आया कि नहीं आया? अगर समझ आया तो ध्यान से सुनिएगा। सर ये तो ठीक बात है, हमें समझ आया। तो एंगुलर मोशन कब डिफाइन होगा? जब पोजीशन वेक्टर अपनी डायरेक्शन चेंज करे। यहां पे देखो इसकी पोजीशन वेक्टर का डायरेक्शन चेंज हो रहा कि सिर्फ लेंथ चेंज हो रहा? पोजीशन वेक्टर का डायरेक्शन चेंज हो रहा कि सिर्फ लेंथ चेंज हो रहा? बताओ। तो पोजीशन वेक्टर का सिर्फ लेंथ चेंज हो रहा। कैसे? अभी पोजीशन वेक्टर यहां था देख, अब थोड़ी देर बाद पोजीशन वेक्टर, थोड़ी देर बाद पोजीशन वेक्टर देखो यहां आ गया, थोड़ी देर बाद पोजीशन वेक्टर यहां आ गया, देखो नहीं पोजीशन वेक्टर है, थोड़ी देर बाद पोजीशन वेक्टर यहां आ गया। तो पोजीशन वेक्टर का सिर्फ डायरेक्शन चेंज हो रहा। क्लियर है ये बात? यस सर, वेरी क्लियर। अब मान लो कि तुम यहां पे खड़े हो, बेटा फील कराना पड़ेगा, देखो मान लो तुम यहां पे खड़े हो, और इस पार्टिकल को, इस पार्टिकल को देखो, इस पार्टिकल को आगे जाते हुए देख रहे हैं, इस पार्टिकल को आगे जाते हुए देख रहे हैं। जैसे मान लो कभी-कभी होता है ना कि रोड के किनारे खड़े हो और सामने से कोई गुजरा, और कोई ऐसा गुजरा जिसको तुम देखना चाहते हो, अचानक से स्कूटर से कोई आदमी यहाँ पे जा, जा रहा, स्कूटर से जा रहा, तुमने उसको देखा, जैसे ही तुम्हारे सामने से निकला तुमने उसको देखा और तुम्हें ऐसा लगा कि वाह क्या है, तुम देखते ही रहना चाहते हो उसको। जैसे देखते रहना चाहते हो तो ये आगे चल रहा तो तुम्हारा मुंडी ऐसे घूमता है, ये आगे चल रहा तुम्हारा मुंडी ऐसे घूमता है। तो अचानक से तुम्हारे सामने से जब निकलता है वो, तो बहुत तेजी से अपनी मुंडी घुमाते हो देखने के लिए, हाँ, लेकिन जब दूर चला जाता है तो धीरे धीरे मुंडी घूमता है। ये फील करना इस बात को बेटा यहाँ से समझ आएगा, मैं थोड़ा <clears throat> मेहनत करके समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ध्यान से देखना। जैसे यहाँ से कोई निकला तो तुम ऐसे देख रहे हैं, अचानक से निकल गया आगे, तुम ऐसे देख रहे थे, अचानक से तुम्हारे कोई सामने आ गया और उसको तुम देखते रहना चाहते हो, तुरंत से जब आगे जाएगा बहुत रफ्तार में, तुम्हारा मुंडी बहुत तेज घूमता है और वो सीधा चल रहा होता है तो भी तुम्हारा मुंडी घूम रहा होता है। मतलब यह है कि जैसे ही वो इस पार्ट पे था तो तुम्हारे रिस्पेक्ट में इस पार्टिकल का ये पोजीशन वेक्टर था। मानते हो इस बात को? पोजीशन वेक्टर डिपेंड करता है कहां से देखना चाहते हो। जब तुम यहां से देख रहे थे तो पोजीशन वेक्टर ये था, जैसे ही थोड़ी देर बाद वो यहां पहुंचा तो तुम्हारा पोजीशन वेक्टर ने डायरेक्शन चेंज कर लिया, और जैसे ही पार्टिकल यहां पहुंचा तुम्हारा पोजीशन वेक्टर ने, मतलब तुम्हारा नहीं, तुम्हारे रिस्पेक्ट में इस पार्टिकल का पोजीशन वेक्टर ने और डायरेक्शन चेंज किया। जैसे यहां पहुंचा तो पोजीशन वेक्टर ये हो गया, मतलब पोजीशन वेक्टर का डायरेक्शन कंटिन्यूअसली चेंज हो रहा है, और जितने एंगल से डायरेक्शन चेंज हो रहा है उतना ही एंगल इस पार्टिकल का एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है <laughs> इसके रिस्पेक्ट में। अब बेटा बताओ मुझे सोच के, क्या वन डी मोशन में भी तूने एंगुलर डिस्प्लेसमेंट करा दिया? हाँ, लेकिन कहां से बैठ के? यहां से बैठ के, नीचे से बैठ के। आप अगर यहां से बैठ के देखो तो आपको पोजीशन वेक्टर डायरेक्शन चेंज करता हुआ नहीं दिखाई दे रहा, पोजीशन वेक्टर का सिर्फ लेंथ दिखाई दे रहा। फील करो इस बात को, बहुत बड़ी बात नहीं बता रहा। अगर तुम यहां हो तो पहले तुम्हें दिखेगा पार्टिकल यहां है, थोड़ी देर बाद दिखेगा यहां है, थोड़ी देर बाद दिखेगा यहां है, थोड़ी देर बाद दिखेगा यहां है। मतलब पोजीशन वेक्टर का लेंथ चेंज हो रहा, डायरेक्शन चेंज नहीं हो रहा। अगर पोजीशन वेक्टर का डायरेक्शन चेंज ना हो तो एंगल ना घूमे, पोजीशन वेक्टर किसी थीटा से ना घूमे तो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट नहीं आता। और जब तुम यहां से देख रहे हैं, ऐसे देख रहे, देख इधर, ऐसे देख रहे, हाँ, हाँ, ये अभी ये पोजीशन वेक्टर ये था, थोड़ी देर बाद ये हुआ, थोड़ी देर बाद ये हुआ, तो पोजीशन वेक्टर देखो इधर, ये कहां चला गया मैं, देखो अभी तुमको यहां कोई दिखाई दिया, तुम इसको बहुत प्यार से देखते रहना चाहते हो, तो जैसे यहां से आगे गुजरा तुम्हारा मुंडी ऐसे घूमा, तो तुम्हारा इसका जो पोजीशन वेक्टर पहले ये था, थोड़ी देर बाद ये हुआ, थोड़ी देर बाद ये हुआ, थोड़ी देर बाद ये हुआ, तो पोजीशन वेक्टर ने अपनी डायरेक्शन चेंज करी और थीटा से घूम गया, अल्फा से घूम गया, बीटा से घूम गया, तो जितने एंगल से पोजीशन वेक्टर घूमा वही एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है, और वही एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है मतलब, मतलब, <clears throat> मतलब साफ है कि रोटेशनल मोशन है। तो एक पार्टिकल रोटेशनल मोशन में है या नहीं है, ये एक एब्सोल्यूट आंसर नहीं है। ये तो मैंने काइनेमेटिक्स से पहले लेक्चर में बताया था कि nothing is, is absolute, it's depends upon तुम कहां से देख रहे हो, कहां से देख रहे हो। बताओ तुम्हें ये तो फील आया होगा भाई, मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूं, ऐसा हो ही नहीं सकता कि ये तुम्हें महसूस ना हुआ हो। देखो ना पोजीशन वेक्टर की डायरेक्शन चेंज हो रही है, ये पोजीशन वेक्टर है, तो यहां से बैठ के देखोगे तो रोटेशन मोशन जीरो है, मतलब यहां पे कह सकते हो ओमेगा जीरो है। लेकिन यहां से देखोगे तो omega is not equal to zero, angular momentum is not equal to zero. इसी पार्टिकल का, जिस पार्टिकल का ANGULAR MOMENTUM इस रामलाल ने जीरो बताया, उसी पार्टिकल का ANGULAR MOMENTUM ये जीरो नहीं बता रहा। <clears throat> ठीक है, तो तुमसे पूछे कि ANGULAR MOMENTUM बताओ, बता दोगे? नहीं सर, किसके रिस्पेक्ट में बताना है पहले ये बताओगे तभी हम ANGULAR MOMENTUM बताएंगे। तो रोटेशनल मोशन में जैसे तुम घुसे तो सारी चीजें रेफरेंस पे और ज्यादा डिपेंडेंट हो गई, जैसे मोमेंट ऑफ इनर्शिया, एक्सिस बताओ, एक बॉडी की कितनी मोमेंट ऑफ इनर्शिया लिख सकते हो? एक हजार। कैसे सर? एक बॉडी का एक हजार, एक रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्शिया एक हजार तरीके का लिख सकते हो क्या? और क्या किसके अबाउट घुमाना है बताओ? एक बॉडी पे फोर्स लगा एफ, उसके कितने अलग अलग टॉर्क हो सकते हैं? दस हजार, दस हजार अलग अलग तरीके से टॉर्क लिख सकते हैं। हाउ, मैं कहां लगा रहा हूं इस बात पे डिपेंड करेगा, और कहां से देख रहा हूं इस बात पे भी, दोनों बातों पे डिपेंड करेगा, कहां लगाया और कहां से देखा, एक्सिस ऑफ रोटेशन कहां रखा। उस तरीके से यहां पे पार्टिकल चल रहा है, उसका ANGULAR MOMENTUM क्या होगा? उसका ANGULAR MOMENTUM इसके रिस्पेक्ट में कुछ और होगा, इसके रिस्पेक्ट कुछ और होगा, यहां पे पार्टिकल रख दो कुछ और होगा। समझ में आया? और यहां पे डायरेक्शन चेंज कर रहा है। अब ANGULAR MOMENTUM डिफाइन कैसे करेंगे उस पर अब आगे आते हैं। मान लो यहां पे एक पार्टिकल एम मास का moving with a constant velocity again, straight line motion, moving with a constant velocity again. अब पार्टिकल सीधा इस लाइन पे चल रहा, चल रहा, चल रहा, जब पार्टिकल यहां पहुंचा, पहुंचा, उस इंस्टेंट पे भी इसकी वेलोसिटी रही v, उस इंस्टेंट पे भी इसकी वेलोसिटी रही v, जो आपको साफ साफ यहां पे दिख रहा, एक्स एक्सिस में इसकी वेलोसिटी रही v। ठीक है, और तुम यहां पे ओरिजिन से बैठ के देख रहे हैं, मतलब रामलाल कहां बैठा? ओरिजिन पे, ओरिजिन से बैठ के देख रहा। तो पोजीशन वेक्टर कौन डिफाइन होगा? ये रहा सर पोजीशन वेक्टर, आपने एकदम सही बनाया है, सब कुछ सही तो है। ये रहा आपका पोजीशन वेक्टर, देखो बेटा ये है आपका पोजीशन वेक्टर, ये है आपका पोजीशन वेक्टर, बिल्कुल सही बात है, ये पोजीशन वेक्टर है। तो इसको मैं आर लिख लेता हूं, आर वेक्टर है। अब इस पार्टिकल का जो वेलोसिटी है वो एक्स एक्सिस में और ये पोजीशन आर है। अब जो वेलोसिटी यहाँ से बैठ के देखो या कहीं से बैठ के देखो, जिस वेलोसिटी का इंटेंशन पोजीशन वेक्टर के लेंथ को इंक्रीज करना है, ध्यान से सुनना, पोजीशन वेक्टर के लेंथ को इंक्रीज करना है, पोजीशन वेक्टर के लेंथ को इंक्रीज करना है, उससे ANGULAR MOMENTUM डिफाइन नहीं होता। क्यों सर? क्योंकि पोजीशन वेक्टर का लेंथ अगर चेंज हो रहा, पोजीशन वेक्टर नहीं घूम रहा, नहीं घूमेगा तो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट नहीं आएगा। अब यहाँ पे तुम देखो वेलोसिटी का कंपोनेंट, ये पोजीशन वेक्टर एक्स एक्सिस से थीटा एंगल बना रहा, तो ये देखो इसी को मैंने एक्सटेंड किया, ये एक्स एक्सिस से थीटा एंगल बनाया, तो v का ये कंपोनेंट को क्या आ जाएगा? ये आ जाएगा सर v का ये कंपोनेंट v cos theta, और इसी v का, इसी v का ये कंपोनेंट आएगा v sin theta, बिल्कुल सही है। अब ये v cos theta क्या कर रहा, आराम से देख के बताओ, इसकी वजह से पोजीशन वेक्टर का लेंथ चेंज हो रहा, पोजीशन वेक्टर का लेंथ चेंज हो रहा, लेंथ चेंज हो रहा, पोजीशन वेक्टर का लेंथ चेंज हो रहा। कैसे? देखो ये है इसी इंस्टेंट पे पोजीशन वेक्टर, और ये v cos theta, इस वेलोसिटी का दो काम है, ये v cos theta की वजह से देखो इसका पोजीशन वेक्टर का लेंथ चेंज हो रहा, और ये v sin theta, देखना मेरे भाई इधर है v sin theta, तो इस v sin theta position vector के एग्जैक्टली परपेंडिकुलर है, मतलब पोजीशन वेक्टर ये है और इधर है परपेंडिकुलर, तो इस वेलोसिटी की वजह से इस पोजीशन वेक्टर का लेंथ जो चेंज नहीं होगा। तुम्हें मैंने बहुत अच्छे से सिखाया सर्कुलर मोशन में भी कि अगर एक्सेलरेशन परपेंडिकुलर हो जाए, मतलब इधर वेलोसिटी और इधर एक्सेलरेशन, तो ये एक्सेलरेशन इसके मैग्नीट्यूड को चेंज नहीं करेगा, डायरेक्शन को चेंज करेगा। मतलब this is responsible, this is, this is responsible, responsible to change, responsible to change the direction of, direction of position vector. ये पोजीशन वेक्टर का डायरेक्शन चेंज करेगा। ओहो हो, अगर ये पोजीशन वेक्टर का डायरेक्शन चेंज करा तो इसके वजह से ROTATIONAL MOTION डिफाइन होगा, ठीक है, इसके वजह से ROTATIONAL MOTION डिफाइन होगा। और इसमें ROTATIONAL MOTION जो होगा वो उतना ही ज्यादा होगा जितने ज्यादा पोजीशन वेक्टर इसकी होगी। तो ये कैसे? ये इसलिए ऐसे सोचो <clears throat> कि छोटे रेडियस में किसी चीज को घुमाना, मान लो छोटा रेडियस है, फील करो तुम कोई ऑब्जेक्ट बाँध लो, बेटा ये करना तुम काम, ऑब्जेक्ट रस्सी से बाँध लो, उसको घुमाओ, छोटे रेडियस में घुमाओगे तो आसान होगा घुमाना, बड़े रेडियस में घुमाओगे तो थोड़ा मुश्किल होगा घुमाना, ज्यादा एफर्ट लगाना पड़ेगा, और बड़े रेडियस में घुमाओगे तो तुमसे हो ही नहीं पाएगा। क्या बात कर रहे हो सर? करके देख ले, एक काम कर, इतना बड़ा रेडियस ले ले, इतना बड़ा और ले, इतना बड़ा रेडियस ले ले, है ना, अब इसको घुमा, मैं खुद ही कोशिश करके देख लेता हूँ ना, देख मैं खुद ही घुमा रहा हूँ, नहीं घूम, तुम्हें लग रहा है मास्टर एक्टिंग कर रहा है, नहीं भाई नहीं घूम सकता, घुमाओ ना तुम, मैं यहाँ से पकड़ के घुमा रहा हूँ, आ एक बार घूम गया, थोड़ा रेडियस कम किया तो, और यहाँ पे बहुत ज्यादा रेडियस अगर कम कर दूँ, ले मतलब जितना ज्यादा पोजीशन वेक्टर या जितना ज्यादा बड़े रेडियस वेक्टर में घूमेगा, देखो वेलोसिटी के परपेंडिकुलर रेडियस वेक्टर ही तो होता है, उतना इसका ROTATIONAL MOTION ज्यादा होगा, मतलब ANGULAR MOMENTUM ज्यादा होगा। जितना मास ज्यादा होगा उतना ANGULAR MOMENTUM ज्यादा होगा। तो भाई मास तो इनर्शिया है ना। अच्छा ठीक है, अब सुनना ध्यान से। और ANGULAR MOMENTUM ROTATIONAL MOTION induce करने के लिए कौन सी वेलोसिटी रिस्पॉन्सिबल थी? सर ये v का ये कंपोनेंट तो बिल्कुल भी नहीं था, v का ये कंपोनेंट था v sin theta, तो यहाँ पे v sin theta लिख लेता हूं। अब यहां से जो mv है उसको आप p कह सकते हैं, तो ये बनेगा L is equal to m, sorry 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 sorry, mv को p कह सकते हैं, तो r p sin theta. अब इस बात को फील करना, अगर थीटा जीरो हो जाए, मतलब ये थीटा जीरो है, ये थीटा जीरो है, मतलब पोजीशन वेक्टर ऐसे है और पार्टिकल एग्जैक्टली थीटा जीरो पे इधर ही चल रहा, मतलब देखो ना ऐसे यहाँ पे थीटा जीरो कर लो ना, छोड़ो, यहाँ पे जैसे थीटा जीरो करोगे मतलब पूरी की पूरी वेलोसिटी पोजीशन वेक्टर के अलॉन्ग है। अगर यहाँ से देखो तुम पोजीशन वेक्टर पूरी की पूरी वेलोसिटी पोजीशन वेक्टर के अलॉन्ग है, पूरी की पूरी वेलोसिटी पोजीशन वेक्टर के अलॉन्ग है, मतलब जिधर पोजीशन उधर ही वेलोसिटी, तो सीधा चलता जाएगा, मतलब पोजीशन वेक्टर का डायरेक्शन चेंज नहीं होगा। कंप्लीट वेलोसिटी अगर पोजीशन वेक्टर की तरफ हो गया तो वेलोसिटी पोजीशन वेक्टर का लेंथ बढ़ाता रहेगा। वेलोसिटी का कोई भी कंपोनेंट पोजीशन वेक्टर के थोड़ा भी परपेंडिकुलर आया, वही पोजीशन वेक्टर की डायरेक्शन चेंज करेगी, और वो पोजीशन वेक्टर की डायरेक्शन चेंज करेगा तो वही ANGULAR MOMENTUM डिफाइन करेगा। इसलिए देखो हम क्या कहते हैं कि जिधर मोमेंटम है, जिधर वेलोसिटी होता है उधर ही मोमेंटम होता है, उस <clears throat> मोमेंटम वेलोसिटी का कोई ना कोई कंपोनेंट रेडियस वेक्टर के परपेंडिकुलर होना चाहिए। सर्कुलर मोशन में पूरा ही परपेंडिकुलर होता है, फील करो इस बात को। सर्कुलर मोशन में अगर आप देखें तो ये है आपका ओरिजिन से के रिस्पेक्ट में पोजीशन वेक्टर और ये वेलोसिटी। अब ये पूरा का पूरा वेलोसिटी इस पोजीशन वेक्टर की डायरेक्शन चेंज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है पूरा। अगर इसी इंस्टेंट में मान लो वेलोसिटी आगे होता तो वेलोसिटी जो आगे होता वो क्या करता सर, वो इसकी डायरेक्शन देखो, मान लो कि वेलोसिटी आगे है तो ये क्या करता, पोजीशन वेक्टर की लेंथ चेंज करता, तो यहाँ पे ROTATIONAL MOTION नहीं आ पाता। किसी भी सिचुएशन में अगर पोजीशन वेक्टर की सिर्फ लेंथ इंक्रीज हो रहा, और वो तभी होगा जब वेलोसिटी और पोजीशन वेक्टर पैरेलल हो जाए, मतलब रेडियस एंड वेलोसिटी पैरेलल हो जाए। रेडियस एंड वेलोसिटी पैरेलल मतलब radius and momentum parallel, position vector and momentum parallel, theta zero तो ANGULAR MOMENTUM जीरो, और वही चीज यहाँ पे तुम्हें दिख रहा। तो अब इसका जनरलाइज और सही फॉर्मूला अच्छा क्या होगा, ANGULAR MOMENTUM is also vector physical quantity. वहां पे मैग्नीट्यूड लिखा था, अब डायरेक्शन भी बताएंगे, R vector cross P vector. लो भैया, this is the formula of ANGULAR MOMENTUM। भैया 10 मिनट लगा के भले ही मैंने ये फॉर्मूला लिखा है, लेकिन इस फॉर्मूले का तुम्हें फील आना चाहिए। ये मेरा अल्टीमेट उद्देश्य यही था।
तो ANGULAR MOMENTUM का डायरेक्शन होगा, हाँ सर बिल्कुल डायरेक्शन होगा। ANGULAR MOMENTUM को आप लिख सकते हैं आर बी साइन थीटा, वहीं से वापस जा रहे हैं जहाँ से इसको निकाला था, इनटू एल कैप। ये जो ANGULAR MOMENTUM का डायरेक्शन होगा, डायरेक्शन परपेंडिकुलर, आप जानते हैं क्रॉस प्रोडक्ट में perpendicular to the direction of momentum and position, momentum, momentum and position. इसका जो डायरेक्शन है इसके मोमेंटम एंड पोजीशन के परपेंडिकुलर होगा। अच्छा एक बात, एक्सिस ऑफ रोटेशन के अलोंग होगा, ये भी एक्सियल वेक्टर है, एक्सिस ऑफ रोटेशन के अलोंग होगा, ये भी बेटा रेडियस वेक्टर है, मतलब एक्सियल वेक्टर है। अच्छा इसका यूनिट क्या होगा? इसका यूनिट होगा मोमेंटम का होता है KG metre, KG metre per second, तो इसका होगा KG metre square per second, KG metre square per second, ठीक है ना बेटा। अब इसको और समझो, theta is the angle between R and P, theta is angle between, angle between R and P. अगर मैं ANGULAR MOMENTUM और लीनियर मोमेंटम का डॉट प्रोडक्ट लूं तो ये जीरो आएगा, ANGULAR MOMENTUM या पोजीशन वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट लूं तो जीरो आएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि ये परपेंडिकुलर होगा एक दूसरे के, दोनों के बीच में एंगल है 90 डिग्री, जब कॉस 90 लिखते हो तो उसकी वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो। ये बात है। अच्छा सर, अगर ऑब्जेक्ट कहीं भी जनरलाइज मोशन में है तो ये तो जनरलाइज स्टेटमेंट आया। अगर मैं इसको अप्लाई करने की कोशिश करूँ प्योर ROTATIONAL MOTION में, pure ROTATIONAL MOTION, like, uh, example ले लेते हैं कि एक रॉड है, चलो रॉड है, रॉड को यहाँ से हिंज कर दिया, इसका moment of inertia I, mass M, length L और ओमेगा एंगुलर स्पीड से घूम रहा, तो, तो प्योर ROTATIONAL MOTION हो गया। इसमें ANGULAR MOMENTUM कैसे डिफाइन करो, यही फॉर्मूला होगा बेटा। तो ये फॉर्मूला यहाँ से कैसे लगाओगे, सारे पॉइंट की वेलोसिटी सेम नहीं है, तो क्या करूँगा देखो बेटा, <clears throat> यहाँ पे किसी भी पॉइंट का देखोगे वेलोसिटी तो ये होगा कि यहाँ पे कम होगा, यहाँ थोड़ा ज़्यादा होगा, यहाँ थोड़ा ज़्यादा होगा, यहाँ ज़्यादा होगा, यहाँ ज़्यादा होगा, वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड अलग होगा, डायरेक्शन तो सेम होगा ना। तो आप यहाँ से लिख सकते हो ANGULAR MOMENTUM का definition L is equal to R vector cross P को लिख सकते हो एम वी, बिल्कुल सर लिख सकते हैं। मैग्नीट्यूड की बात कर रहा हूँ बस मैं अभी, तो एल बराबर वी को लिख दूँगा आर ओमेगा, तो ये होगा एम, वी को लिखूँगा आर, एक आर ये था आर स्क्वायर इंटू ओमेगा, और एम आर स्क्वायर हो जाएगा इसका पॉइंट पार्टिकल के लिए था ये, सही, सॉरी पॉइंट पार्टिकल के लिए था, for point particle, for point particle ऐसे देखो, एक पॉइंट पार्टिकल है जिसका मास एम, रेडियस है आर, यहाँ से फील आएगा, फिर इसको जनरलाइज कर लेंगे। ये v velocity से ऐसे सर्कुलर पाथ में घूम रहा, इसका रेडियस आर है। तो बेटा ध्यान से देखो, तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो जाएगा इस पॉइंट के अबाउट एम आर स्क्वायर। देखो एम आर स्क्वायर होगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया, तो ANGULAR MOMENTUM सिंपल लिख सकते हैं आई इंटू ओमेगा। और इसको जनरलाइज अगर मैं इससे लिख करूँ तो कोई समस्या नहीं है, क्योंकि इस पॉइंट के अबाउट इसका ANGULAR MOMENTUM कुछ होगा आई, और सारे ही पॉइंट का एंगुलर स्पीड ओमेगा तो सेम है, तो हमें दिक्कत कहाँ आएगी। देखो मैं, मैं किस लिए ऐसे किया, इसको चेंज किया, इसलिए नहीं, इसमें नहीं लगाया, वो कारण ये था कि हर पॉइंट का रेडियस वेक्टर छोटे-छोटे पॉइंट का अलग होगा, सारे पॉइंट की वेलोसिटी सेम नहीं। ऐसा इसके moment of inertia M R square नहीं है, कुछ और है। तो मैंने पार्टिकल के लिए आपको एक बार कन्वर्जन करके दिखाया, कोई खास बात नहीं है यार। ANGULAR MOMENTUM होता है एम बी आर, एम, अच्छा एम बी आर, यहाँ यही सब तो निकाला था, अरे भाई ANGULAR MOMENTUM होता है देखो M V, M V R and sine theta इसलिए आया है क्योंकि वेलोसिटी और आर के बीच में एंगल कुछ थीटा होगा, और वेलोसिटी और आर के बीच में एंगल 90 डिग्री है, तो ANGULAR MOMENTUM हो जाएगा साइन 91 एम we are. तो ANGULAR MOMENTUM होता है आपका M V R, M V R magnitude. अगर वो point particle pure ROTATIONAL MOTION में, देखो ये प्योर ROTATIONAL MOTION में, तो इसकी वेलोसिटी we और पोजीशन वेक्टर एंड वेलोसिटी के बीच में एंगल देखो 90 डिग्री, तो साइन 90 हो जाएगा आपका 1। लिख देता हूँ यहाँ पे, क्रॉस प्रोडक्ट हटाऊंगा तो ये साइन 90, देख भाई आर एंड वेलोसिटी के बीच में 90 डिग्री एंगल है। और <clears throat> जब मैं वी को लिखूंगा आर ओमेगा, एक आर यहाँ भी तो आर स्क्वायर हो जाएगा, एम आर स्क्वायर तुम्हारा आई हो गया, ओमेगा एज it is रह गया। तो ये ANGULAR MOMENTUM हो गया प्योर रोटेटिंग पार्टिकल के लिए। जब आपको दिख रहा है एग्जैक्टली वो पूरा का पूरा घूम रहा है उसके लिए। अब यहाँ पे लिखना चाहो तो इस रॉड का ANGULAR MOMENTUM हो जाएगा, इसकी moment of inertia I into omega, that's it. Moment of inertia end के about M L square by 3 into angular speed omega, that's it. बहुत ईजी, कोई खास बात नहीं है, कोई खास बात नहीं है। तो एक पार्टिकल जो आपको सीधा चलता हुआ दिखेगा उसका ANGULAR MOMENTUM तो इसी जनरलाइज एक्सप्रेशन से आप लिख लेंगे। सीधा चलता हुआ अगर आपको दिख रहा है कि एक पार्टिकल सीधा जा रहा है, एकदम सीधा जा रहा है, और तुम यहाँ बैठ के देख रहे हो उसकी पोजीशन वेक्टर ही बढ़ रही है, तो ANGULAR MOMENTUM जीरो होगा। लेकिन तुम यहाँ से देख रहे हो पार्टिकल इस लाइन पे चल रहा है, तो ANGULAR MOMENTUM डिफाइन करना पड़ेगा। तो पहले अपन प्योर स्ट्रेट लाइन का ही ANGULAR MOMENTUM निकालेंगे, क्योंकि एग्जाम में बहुत पूछा जाता है, एग्जाम में बेटा बहुत पूछा जाता है। तो चलिए पहले देखते हैं, पहले हम देखते हैं a particle of mass m moving along y बराबर b। अब हमें y is equal to b का एक्सिस ड्रॉ करना पड़ेगा। ये y है, ये x है, y b के इक्वल है। देखो ना, y is equal to b, line है ये, y is equal to b एक लाइन को रिप्रेजेंट कर रहा है। कैसे लाइन को समझ लो, दो तरीके से कर सकते हो। तुम स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन लिख लो, Y बराबर m x plus c straight line के इक्वेशन होता है, ये y बराबर b है, मतलब क्या है, x सही नहीं, क्यों नहीं है, क्योंकि स्लोप जीरो होगा, m को अगर जीरो रख दो तो y बराबर c होगा और वही y बराबर यहाँ पे b आ रहा है, तो इनको कंपेयर करोगे तो इंटरसेप्ट तुम्हें दिखाई देगा b, मतलब कट कहाँ पे कर रहा है, b पे, और स्लोप जीरो है मतलब सीधा ही चलेगा। स्लोप जीरो का मतलब ग्राफ कैसा बनेगा, सीधा ही बनेगा, तो ऐसा बनेगा ग्राफ तुम्हारा कुछ। ये है y बराबर b, किसी भी इंस्टेंट पे आप देखेंगे तो ये y की वैल्यू b के बराबर होगी, ठीक है। विथ कांस्टेंट स्पीड v, इसी लाइन पे चल रहा है, मतलब डायरेक्शन फिक्स हो गया और इसका स्पीड भी कांस्टेंट है। देखो ये m मास का पार्टिकल v स्पीड से इस लाइन पे चल रहा। Find angular momentum of the particle about origin. अब ANGULAR MOMENTUM बिना रेफरेंस पॉइंट के डिफाइन नहीं किया जा सकता, तो उसने ओरिजिन बता दिया। About origin when it is at zero comma b, मतलब x की वैल्यू जीरो, y की value b, sorry zero comma b नहीं है ये, sorry sorry a comma b, मतलब कहीं a कॉमा b यहां पे आपसे पूछ रहा, a कॉमा b मतलब x में ये आगे चल चुका है a के बराबर और हाइट तो b कांस्टेंट मेंटेन करके ये चल रहा है, तो ये इक्वेशन बनेगा बेटा। यहाँ पे, यहाँ पे पार्टिकल होगी अभी और इसकी वेलोसिटी ये रही v। अब हमें डिफाइन करना है इसका ANGULAR MOMENTUM ओरिजिन के रिस्पेक्ट में। तो ANGULAR MOMENTUM डिफाइन करने के लिए स्टेप बाय चलेंगे। सबसे पहले हमें चाहिए पोजीशन वेक्टर आर। ये जो आर है ना वो उसका पोजीशन वेक्टर है, उसके साथ आप छेड़छाड़ नहीं कर सकते, वो पोजीशन वेक्टर फिक्स, तो आप आर लेंगे, ठीक है सर, पोजीशन वेक्टर ले लेते हैं अपन। तो ये होगी आपकी पोजीशन वेक्टर, इसको आप बोलेंगे पोजीशन वेक्टर, ठीक है बेटा। अब इस पोजीशन वेक्टर पे ध्यान से देखें, ये आर और ये वेलोसिटी सेम वही सिचुएशन आ गया जो पहले देखा था। अब बताओ भाई, इस वेलोसिटी का एक कंपोनेंट तो इधर आएगा, इस वेलोसिटी का एक कंपोनेंट इधर आएगा, सर कितना होगा ये कंपोनेंट कैसे पता चलेगा? तो ध्यान से देखना, इस वेलोसिटी का कंपोनेंट अगर यहां पे एंगल में थीटा मानता हूं, एज्यूम करता हूं अगर थीटा, तो ये भी थीटा हो जाएगा। एज्यूम किया है लेट, तो v का ये कंपोनेंट होगा v cos थीटा। ये r वेक्टर के पैरेलल है, तो इसके वजह से ANGULAR MOMENTUM डिफाइन नहीं होगा। ANGULAR MOMENTUM किसके वजह से डिफाइन होगा सर? ANGULAR MOMENTUM इस v का कंपोनेंट v sin थीटा जो एग्जैक्टली पोजीशन वेक्टर के 90 डिग्री बना रहा है, इसकी वजह से डिफाइन होगा। तो बताओ कितना होगा इसका ANGULAR MOMENTUM? ANGULAR MOMENTUM होगा m v mass m velocity v into r, r आपका ये पोजीशन वेक्टर इंटू साइन थीटा। कैसे सर? तो आर एंड वेलोसिटी एक दूसरे के परपेंडिकुलर वाला लेना था, तो ये आपका आर और इसके परपेंडिकुलर वेलोसिटी, ठीक है sir, m v r sine theta. लेकिन साइन थीटा तो अपने को पता नहीं था सर, निकालना पड़ेगा, निकाल लेंगे बेटा। कैसे निकाल लोगे सर? तो हमें ना आर भी असल में नहीं पता, ये आपने पोजीशन वेक्टर माना है, आपको क्या पता है? ये पता है लेंथ ए है और ये बी है, क्योंकि इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट है ए कॉमा बी, मतलब ये एक्स में ए डिस्टेंस है, वाई में बी है, तो ये हाइपोटेन्यूज निकाल सकते हैं आप। तो आर की वैल्यू हो जाएगी एम वी, तो आपको पता है आर की वैल्यू हो जाएगी root under a square plus b square.
और साइन थीटा जो होगा आपका वो होगा आपका परपेंडिकुलर बटा हाइपोटेन्यूज। जानते हो ये बात, परपेंडिकुलर अपन हाइपोटेन्यूज, परपेंडिकुलर बोलो इस ट्रायंगल का, ये रहा बी हाइपोटेन्यूज ये, तो होगा बी बटा root under A square plus B square. ये क्या होगा बा, अरे ई का हुआ, ई तो इससे कट गया, तो ANGULAR MOMENTUM आ गया एम वी बी। और असल में ये ANGULAR MOMENTUM मैं आपको आसानी से भी डिराइव करके सिखा सकता था, लेकिन मैंने आपको नहीं सिखाया। कारण ये था कि मैं इसको फॉर्मूले को जो ड्राइव किया था उसमें बेसिक सिखाना चाहता था कि ऐसा क्यों आ रहा है। अब मैं तुम्हें एक लाइन में सिखा सकता हूँ, सर सिखाओ फिर। तो देखो ANGULAR MOMENTUM होता है R cross P, simple R cross P. R cross P का मतलब क्या है बताओ? तुमने क्रॉस प्रोडक्ट पढ़ा है ना, ऐसा तो नहीं कि क्रॉस प्रोडक्ट नहीं पढ़ा। इसका मतलब क्या होता है सर? इसका मतलब ये होता है कि इन दोनों के परपेंडिकुलर कंपोनेंट का प्रोडक्ट। तो आर का कंपोनेंट पी की तरफ ले लो, तो आर परपेंडिकुलर लो इनटू पी परपेंडिकुलर, मतलब they are mutually perpendicular to each other. या आप ऐसा कर लो, component of R perpendicular to P, पूरा ही लिखता हूँ, component of R perpendicular to P into P. या कभी-कभी ऐसा भी जरूरी पड़ जाता है कि आप आर का कंपोनेंट नहीं ले पाते तो आप लेंगे component of P perpendicular to R, मतलब पी का कंपोनेंट लिया आपने आर की तरफ, परपेंडिकुलर टू आर, है ना, पी का component, component of P perpendicular to R, R के पैरेलल नहीं, perpendicular to R into R. ये तरीका है। अब इस तरीका को यहाँ अप्लाई करके आपको सरप्राइजिंगली एक ही लाइन में आंसर दिख जाएगा। सुनो ध्यान से, ये पार्टिकल का मास बोलो एम, वेलोसिटी बोलो वी, तो इसका मोमेंटम किधर है? एक्स में, तो तुम लिखो ANGULAR MOMENTUM। ANGULAR MOMENTUM, इसका मोमेंटम बोलो कितना, एम भी सर एक्स में है, तो आर किधर है? तो R sir X Y plane में है। आर किधर है? तो आर एक्स वाई प्लेन में। फील कर बेटा इस बात को, मजा आ जाएगा अभी। आर किधर है सर? आर देखो ना इधर है। अच्छा मोमेंटम किधर है? एक्स में। तो किसका कंपोनेंट लेना आसान है सर? मोमेंटम एक्स में तो उसको रहने दो ना, उसको क्यों छेड़ रहे हो? हाँ तो मोमेंटम एक्स में तो रहने दो। मोमेंटम पूरा का पूरा एम बी एक्स में, देख इधर मास एम वेलोसिटी भी एम बी एक्स में, तो उसको रहने दो। अब ये पोजीशन वेक्टर का दो कंपोनेंट लो, एक्स की तरफ एक्स का पैरेलल हो गया, मोमेंटम पोजीशन पैरेलल हो गया, नहीं चाहिए नहीं चाहिए, पैरेलल वाला नहीं चाहिए नहीं चाहिए, पैरेलल वाला नहीं चाहिए नहीं चाहिए, क्या चाहिए? परपेंडिकुलर। तो इस आर का परपेंडिकुलर कंपोनेंट ट्रायंगल में देखो, ये परपेंडिकुलर कंपोनेंट ये है, बी है, इस पोजीशन वेक्टर का परपेंडिकुलर कंपोनेंट भी है, तो बी से मल्टीप्लाई कर दो, तुम्हारा आ जाएगा एम वी बी आंसर। क्या बात कर रहे हो सर? यही बात है, M V B is a correct answer. Feel आया यहाँ पे कि नहीं आया बताओ तुम अच्छे से। बिल्कुल सर एकदम सही है। जैसे तुम टॉर्क लिख रहे थे ना, तो फोर्स और आर को परपेंडिकुलर लेते थे। ANGULAR MOMENTUM में अपने को परपेंडिकुलर लेना। अच्छा सर ANGULAR MOMENTUM इसका मतलब कांस्टेंट है क्या? अगर यहीं पे ANGULAR MOMENTUM मैं लिखता तो मास एम, देखो मास एम, वेलोसिटी भी एक्स की तरफ और परपेंडिकुलर डिस्टेंस भी, यही तो आता सर। हाँ यार सही बोल रहे हो। तो स्ट्रेट लाइन मोशन के लिए किसी एक फिक्स पॉइंट के अबाउट ANGULAR MOMENTUM सेम रहता है। This ANGULAR MOMENTUM remains same about origin. ऐसा नहीं कि पार्टिकल यहाँ चल रहा तुम यहाँ से देख रहे हो, कभी यहाँ से देख रहे हो, कभी यहाँ से देख रहे हो, ऐसा नहीं देखना। किसी एक पॉइंट के अबाउट, किसी एक पॉइंट के अबाउट ही देखोगे ना, remain same. Straight line motion के लिए ANGULAR MOMENTUM एकदम सेम रहता है, चेंज नहीं होता है। हमने दो तरीके से किया, ये मजदूरी इसलिए किया कि मैं फील आया थोड़ा सा, तो मजदूरी भी दो ही लाइन का, कोई खास बात नहीं। फिर मैंने क्रॉस प्रोडक्ट के फिजिकल मीनिंग को समझाया, फिर मैंने डायरेक्ट आंसर निकाला। कहीं भी पार्टिकल है, मान ले पार्टिकल यहाँ है, फिल कर इसको तो मिटा दूँगा मैं, पार्टिकल यहाँ है तो ये पोजीशन वेक्टर है, इसका दो कंपोनेंट, परपेंडिकुलर वाला इधर और पैरेलल वाला इधर, ये चाहिए नहीं, और परपेंडिकुलर बी है तो एम बी बी, यहाँ भी ANGULAR MOMENTUM क्या होता, एम बी बी। ठीक है बेटा, आओ नेक्स्ट। <clears throat> ये वाई और एक्स एक्सिस है, एक पार्टिकल स्ट्रेट लाइन पाथ पे, देख भाई, एक पार्टिकल स्ट्रेट लाइन पाथ पे, एम मास का पार्टिकल वी वेलोसिटी से स्ट्रेट लाइन पाथ पे चल रहा है जो ओरिजिन से यहाँ पे पास हो रहा। Find ANGULAR MOMENTUM of this particle about origin. Find ANGULAR MOMENTUM, ANGULAR MOMENTUM, momentum about origin, about origin, origin के अबाउट इसका ANGULAR MOMENTUM क्या होगा, ओरिजिन के अबाउट इसका ANGULAR MOMENTUM क्या होगा। ओरिजिन मतलब रेफरेंस पॉइंट आपका ये रहा, अगर आपका रेफरेंस पॉइंट ये रहा तो आप पोजीशन वेक्टर यहाँ से ड्रॉ करें, तो यहाँ पे पोजीशन वेक्टर ड्रॉ करेंगे तो ये आएगा। अब देखो तुम्हारा पोजीशन वेक्टर जो रेडियस वेक्टर होगा और velocity exactly anti parallel theta होगा 180 डिग्री। सर यहाँ पे तो 180 डिग्री, थोड़ी देर बाद देख लो, थोड़ी देर बाद भी तो इसका वेलोसिटी इसी डायरेक्शन में, मान लो चलते चलते यहाँ पहुँचा तो वेलोसिटी ये, मास एम और ओरिजिन के रिस्पेक्ट में देख रहे हो ये इसका पोजीशन वेक्टर। फील करो इस बात को कि क्या ये पोजीशन वेक्टर वेलोसिटी पैरेलल है, एंगल होगा जीरो तो ANGULAR MOMENTUM होगा zero. Yes, ANGULAR MOMENTUM is zero और रिमेन्स जीरो, ऐसा नहीं कि बढ़ेगा घटेगा, रिमेन्स जीरो। अच्छा सर अगर पार्टिकल इस इंक्रीजिंग स्पीड से चलता तो तुम इंक्रीजिंग स्पीड से भी चल लो, लेकिन दिक्कत यहाँ पे आ रहा थीटा में, M B R sine theta. अगर तुम थीटा को जीरो डिग्री रख दो, इस थीटा को जीरो डिग्री रख दो या थीटा को 180 डिग्री रख दो, तो तुम इसको बढ़ाओ या घटाओ, साइन जीरो जीरो हो जाएगा, साइन 180 जीरो हो जाएगा। स्पीड बढ़ाओगे तो इसके पोजीशन वेक्टर के लेंथ में ही चेंज होगा, और पोजीशन वेक्टर के लेंथ में चेंज होना मतलब पार्टिकल एक लाइन पे चलता हुआ दिखेगा। यहाँ से तुम बैठ के अगर देख रहे हो, ऑब्जर्वर यहाँ है, तो इसके रिस्पेक्ट में सिर्फ और सिर्फ पोजीशन वेक्टर का मैग्नीट्यूड चेंज हो रहा, डायरेक्शन चेंज ही नहीं हो रहा, इसलिए ANGULAR MOMENTUM होगा जीरो।
फॉर्मूले से तो मैं आंसर भी निकाल देता, लेकिन अभी तुम फील आया यार, पूरा फील आया, मुझे तो आ रहा, पता नहीं तुम्हारा, तुम अपना देख लो। <laughs> देखो इधर है मास का पार्टिकल वी वेलोसिटी से चल रहा, then find angular momentum about origin. मुझे इस ओरिजिन के रिस्पेक्ट में ANGULAR MOMENTUM डिफाइन करना, किसके रिस्पेक्ट में? ओरिजिन के रिस्पेक्ट में। तो ANGULAR MOMENTUM कैसे डिफाइन करेंगे? तो सर कोई सा भी लेंथ, मतलब ये परपेंडिकुलर लेंथ किसी तरीके से निकाल लो। तो किसी भी इंस्टेंट पे जब वेलोसिटी से चलता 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 इस लाइन पे चल रहा है, तो यहाँ पे भी जब आएगा तो वेलोसिटी इसी तरफ चलेगा। हाँ ठीक है, तो ये आर परपेंडिकुलर निकालना सीख लो, बस हो जाएगा। तो ANGULAR MOMENTUM होगा M V R perpendicular. Okay, अब सर, अब सर, अब सर, सर, आ, ये थीटा निकाल लेते हैं अपन। चलो थीटा निकालते हैं। तो पूरा एक ट्रायंगल ये अज्यूम करो पूरा, यहाँ पे फिर से रीड्रॉ कर लेता हूँ मैं। ये बोलो ये कितना थ्री, ये कितना फोर, तो ये जो थीटा होगा tan theta is equal to आ जाएगा four by three and theta is equal to fifty three degree. मतलब साहब इस थीटा की वैल्यू फिफ्टी थ्री डिग्री है, ये यहाँ से हमें समझ आया। थीटा की वैल्यू बोलो, तो ये तीन था भाई, ये थीटा फिफ्टी थ्री डिग्री है, हमने यहाँ निकाला है, सॉल्यूशन किया है। ये क्या किया है रामलाल? सॉल्यूशन किया है। Okay, this is solution sir, yes this is solution, fifty three degree, part of solution, not complete, I am completing this. Okay, अब ये फिफ्टी थ्री डिग्री है तो छोटा वाला ट्रायंगल यहाँ बना लो सर। छोटा वाला ट्रायंगल मतलब ये देखो, ये छोटा वाला ट्रायंगल फील करो, ये इससे परपेंडिकुलर मतलब ये नाइन्टी डिग्री और ये ट्रायंगल आएगा। अब हमारे पास ये एंगल है फिफ्टी थ्री डिग्री और इसमें सामने वाला जो है नाइन्टी डिग्री बन रहा, मतलब ये बेस होगा, ये परपेंडिकुलर होगा सर, ये परपेंडिकुलर आपका आर मिनिमम है, और सॉरी आर वही है परपेंडिकुलर, आर परपेंडिकुलर है ये। देखो सामने जो बनता है ना वो नाइन्टी डिग्री है तो वो परपेंडिकुलर होगा, परपेंडिकुलर हमारे हमेशा नाइन्टी डिग्री होता है। देखो ये परपेंडिकुलर है तो ये परपेंडिकुलर होगा, आर परपेंडिकुलर, ये हो जाएगा तुम्हारा बेस और ये होगा हाइपोटेन्यूज जो कि थ्री है यहाँ से यहाँ तक। तो यहाँ से लिख सकते हो साइन फिफ्टी थ्री परपेंडिकुलर बटा हाइपोटेन्यूज थ्री। तो साइन फिफ्टी थ्री डिग्री क्या हो जाएगा? साइन फिफ्टी थ्री डिग्री हो जाएगा आपका four by five, four by five. तो फोर बाई फाइव, इस थ्री को भी इधर ले आओ, is equal to R perpendicular. तो आर परपेंडिकुलर हो जाएगा twelve by five. ANGULAR MOMENTUM आएगा L is equal to M V R perpendicular. अरे वेलोसिटी के परपेंडिकुलर है ना ये आर, पूरा का पूरा वेलोसिटी इधर पर, आर परपेंडिकुलर, तो मास एम वेलोसिटी भी आर परपेंडिकुलर आ जाएगा आपका ट्वेल्व बाई फाइव। ये आएगा सर ANGULAR MOMENTUM. वाह यार क्या सॉल्यूशन निकाला तूने। दिस इज नॉट गलत बट दिस इज मजदूरी।
ये काबा, this is मजदूरी। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये गलत है, ये सब कुछ एकदम सही किया है। और तुम्हें जान के आश्चर्य होगा, तुम अपने किताबों में, मॉड्यूल में, नेट पे देख लेना, यही सॉल्यूशन मिलेगा। मैं भी ऐसे ही करता था पहले, मुझे भी मास्टर ने यही सिखाया था और मैं भी बच्चों को यही सिखाता था, लेकिन एकदम गलत बाहियात है। और ये तब तक करते रहोगे जब तक तुम्हें ANGULAR MOMENTUM का फील ना आए। ANGULAR MOMENTUM का फील आया तो देखो यहाँ पे आंसर, सब, सब हटाओ, सब हटा दोगे तो सर कैसे समझ आएगा? तो सोचो, मैं तुम्हें अलग तरीके से एकदम समझाता हूँ, अलग कलर से समझाता हूँ, अलग कलर ये रहा, अलग ही कलर से समझाऊंगा। देख इधर, तुम बस इतना देखो, ये चार ये तीन, तो ये तिरपन डिग्री होगा, फिफ्टी थ्री डिग्री होगा, ये पता है। अगर ये पता है तो ऐसे समझो, यहाँ पे फील करो बेटा कि यहीं पे मैं डायग्राम कैसे बनाऊँ, ये वेलोसिटी है मान लो, इसी पॉइंट पे अगर we velocity से पार्टिकल चल रहा तो यहां से ये डिस्टेंस है तुम्हारा थ्री और ये एंगल फिफ्टी थ्री, तो ये पूरा का पूरा आर यही ले लो और इस we velocity का कंपोनेंट ऊपर ले लो, ये होगा we sine fifty three. तो ANGULAR MOMENTUM होता है एम वी परपेंडिकुलर और आर परपेंडिकुलर, दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होने चाहिए बस। तो ये हो गया तुम्हारा are is three, R E three है बिल्कुल यहां से ओरिजिन से डिस्टेंस आर थ्री, और ये we sine thirty fifty three degree, तो we sine fifty three होता है बेटा four by five into mass M, तो ये हो गया तुम्हारा M V twelve by five answer. क्या बात कर रहे हो, ये बात मुझे यहां जाना ही नहीं, मैं दो ट्रायंगल देख के क्यों कंफ्यूज कर रहा हूं अपने आप को। भैया तुम्हारा हैंग हो गया, तुम्हारा हो गया, तुम्हारा हो गया, सर क्या क्या मिटा क्यों रहे हो सर, तुम हैंग हो गए। मैं दूसरा सवाल करके दिखाऊंगा यहाँ पे, ये छोड़, वो मजदूरी वाला था आंसर, ये देखो मैं यहाँ पे अलग से करके दिखाता हूँ। ये पार्टिकल इस लाइन पे चल रहा, ये तीन ले लो, ये चार ले लो, यहाँ पे ओरिजिन है जीरो कॉमा जीरो। अब महसूस करो इस बात को, एम मास का पार्टिकल we velocity से चल रहा, तो कहीं यहाँ पे जब पार्टिकल पहुंचेगा तो ही वेलोसिटी भी। तो मैं बस इतना कहना चाहता हूँ, ये फोर ये थ्री, तो ये फिफ्टी थ्री डिग्री। अब महसूस करना, तुम्हें फील आ जाएगा मैं तुम्हें क्या सिखा दिया। ये है तेरा रेडियस वेक्टर, अभी पार्टिकल जहां पे होगा वो उसका रेडियस है आर, और आर तुम्हें दिख रहा है साफ साफ ओरिजिन से लंबाई थ्री है, और इस वी का कंपोनेंट हो जाएगा ये we sine fifty three. तो मैं मोमेंटम मान लूँ एम वी, मास एम है और ये वी है, तो मोमेंटम का कंपोनेंट हो जाएगा एम वी का कंपोनेंट हो जाएगा M V sine fifty three. ANGULAR MOMENTUM आ जाएगा आपका M V sine fifty three into R perpendicular is three. अब साइन फिफ्टी थ्री होता है बेटा फोर बाई फाइव, तो four multiply three twelve, twelve M V by five, ये रहा ANGULAR MOMENTUM। बहुत बड़ा बड़ा एंगल दो तीन बना के मैं देख रहा था, ये देखो ना डायरेक्ट आंसर आ गया, फील आया इस बात का। अच्छा इधर देखो बेटा, हाँ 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 चलो ठीक है। यहाँ पे ऑब्जर्वर बैठ रहा, ओरिजिन यहाँ पे है, एक्स नॉट डिस्टेंस पे एक एम मास के पार्टिकल को रिलीज किया। Release means velocity is zero. तो देखो at t is equal to zero particle is dropped, then find angular momentum and torque acting at time t about origin. Origin के अबाउट इसका ANGULAR MOMENTUM एंड टॉर्क क्या होगा? तो ध्यान से देखना बेटा, किसी भी टी टाइम के बाद इसकी वेलोसिटी जो होगी वो इस लाइन पे चलता हुआ आएगा, उसकी वेलोसिटी होगी v बराबर u प्लस जी टी, तो इसका सिंपल वेलोसिटी होगा जी टी। अब वेलोसिटी जी टी हो गया इस लाइन पे, तो मुझे ये देखने की जरूरत नहीं कि पार्टिकल कहां है। क्यों सर? वेलोसिटी पूरा का पूरा वाई में है, वेलोसिटी ये जी टी जो है पूरा का पूरा वाई में, जी टी जे कैप, और पोजीशन वेक्टर पूरा का पूरा एक्स में है। तो मैं ये थोड़ी ना लूंगा यार, मैं ये थोड़ी ना लूंगा, मुझे बस दो परपेंडिकुलर चाहिए। अब इस बात को फील करो, ये पार्टिकल यहां होगा तो भी इस पोजीशन वेक्टर का जो एक्स कंपोनेंट होगा, एक्स वाला, वो इतना ही होगा। पार्टिकल यहां है तो भी इसका एक्स कंपोनेंट यही होगा, पार्टिकल यहां है तो भी इसका एक्स कंपोनेंट तो यही होगा, मतलब एक्स में जो इसका पोजीशन वेक्टर है वो सेम रहेगा। तो अगर तुम वेलोसिटी वाई वाली लेते हो तो मोमेंटम तुम्हारा हो जाएगा एमजीटी, तो ANGULAR MOMENTUM होगा, ये जीटी जे कैप है तो वाई वाला तुमने अगर मोमेंटम लिया तो एक्स वाला पोजीशन लोगे, और एक्स वाला पोजीशन इसका एक्स नॉट है, तो ANGULAR MOMENTUM होगा M G T X naught. और मैं ये प्रूव करता हूं दूसरे तरीके से, सेकेंड मेथड। सर ये क्या कर रहे हो, आओ दिखाऊं तुम्हें। बताओ किसी भी इंस्टेंट पे इस पे फोर्स कितना लग रहा होगा। मान लो पार्टिकल है तुम्हारा, बड़ा हो गया, बड़ा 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 ब ब ब ब, ये है पार्टिकल। अब मैं इसमें टॉर्क लिखना चाहूं तो टॉर्क कैसे लिखते हैं सर? फोर्स बताओ, तो फोर्स एम जी। अब किसी भी इंस्टेंट पे वाई एक्सिस में फोर्स एम जी लगता रहेगा। टॉर्क लिखने के लिए आप लिखते हो फोर्स और उस फोर्स से परपेंडिकुलर वाला डायरेक्शन। तो ये देखो इस ओरिजिन से इसका पोजीशन वेक्टर ये होगा, बिल्कुल सही है, ये पोजीशन वेक्टर होगा। इस पोजीशन वेक्टर का एक एक्स कंपोनेंट होगा, एक वाई होगा। इस पोजीशन वेक्टर का एक एक्स भी होगा और एक वाई भी होगा। फोर्स पूरा का पूरा वाई में है तो पोजीशन वेक्टर का एक्स कंपोनेंट लेंगे, तो टॉर्क तुम्हारा आएगा किसी भी टी टाइम पे, वो आएगा M G into X naught. So ये कांस्टेंट टॉर्क लग रहा है, हाँ, इसके अबाउट टॉर्क कांस्टेंट लग रहा है एम जी एक्स नॉट। समझ आई ये बात? ठीक है sir, M G X naught torque constant है। और जिस तरीके से फोर्स होता है dp by D T, rate of change in linear momentum is force, उसी तरीके से rate of change in angular momentum is torque. तो आप यहां से एक ही कंसेप्ट यूज कर सकते हैं, इसको लिख सकते हैं dl by D T. dl by D T is equal to M G X naught. तो ये क्या लिखा है इसको और डिटेल में समझाओ तो आओ, दो रिलेशन लिखूंगा सब समझ आ जाएगा। एफ इज इक्वल टू होता dp by D T, same उसी तरीके से टॉर्क इज इक्वल टू होता dl by D T, कोई खास बात नहीं है।
अब यहाँ से dt को उठा के ले जाओगे, dt को उठा के यहाँ ले जाओगे और दोनों तरफ इंटीग्रेशन कर दोगे, तो इंटीग्रेशन के बाद इधर आएगा L और इधर dt का इंटीग्रेशन t, क्योंकि m g x naught तीनों कांस्टेंट है, mass same, g same, x naught same, तो ये आ जाएगा m g x naught into t, d t का इंटीग्रेशन t। देखो ANGULAR MOMENTUM आ गया। देखो दूसरे तरीके से निकाल दिया। तो तरीका तुम कोई भी यूज करो, आंसर जो निकालना चाहते हो तो एक ही आएगा। नहीं आया समझ? देख भाई, यहाँ से जब मैं टॉर्क लिखना चाह रहा था तो टॉर्क लिखने के लिए मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया है कि फोर्स अगर y में है तो पोजीशन x वाला ले लो, परपेंडिकुलर होने चाहिए दोनों। अगर फोर्स x में है तो y perpendicular ले लो। ये r का कंपोनेंट लेके दिखा दो एक बार इस r का, सर एक कंपोनेंट ये आएगा और एक कंपोनेंट ये आएगा। अब जिधर फोर्स उधर ही ये r, तो पैरेलल वाला अपने काम का नहीं होता, परपेंडिकुलर काम का, और इस r का कंपोनेंट परपेंडिकुलर x not होगा। समझ आया कि नहीं आया? ठीक है, तो दो तरीके से ANGULAR MOMENTUM निकाल दिया टी टाइम पे। ये था फर्स्ट मेथड ANGULAR MOMENTUM लिखने का, ये था फर्स्ट मेथड और ये था सेकंड मेथड। चलो आगे देखें। A particle is projected with speed u at angle theta, then find angular momentum I T J का पूछा हुआ सवाल है कि एक पार्टिकल को u speed and theta angle से प्रोजेक्ट किया तो उसका ANGULAR MOMENTUM बताइए। देखो, एक पार्टिकल को u speed and theta angle पे प्रोजेक्ट किया, u speed and theta angle पे प्रोजेक्ट किया तो उसका ANGULAR MOMENTUM बताना है जब particle is at maximum height. तो सोचो बेटा, मैक्सिमम हाइट के बारे में अपन बात करें। पार्टिकल जब मैक्सिमम हाइट पे पहुँचता है तो चाहे तुम कितनी भी स्पीड और कितने भी एंगल पे प्रोजेक्ट करो, इसका यहाँ पे मास मान लो एम, क्योंकि मास तो देना ही पड़ेगा, कोई ना कोई पार्टिकल एम मास का होगा, लिखा भी होगा, नहीं लिखा तो कोई बात नहीं, मास एम है। इसका हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन वेलोसिटी होगा you cos theta. अब सुनना, अगर तुम पोजीशन वेक्टर यहाँ पे लिखोगे तो इसका पोजीशन वेक्टर इस लाइन से बनेगा, पोजीशन वेक्टर कुछ ये आएगा, ओरिजिन के रिस्पेक्ट में लिखना है, इस ओरिजिन के रिस्पेक्ट में लिखना है, तो यहाँ से पोजीशन वेक्टर कुछ ये आएगा। पक्की बात है, आएगा? हाँ सर, पोजीशन वेक्टर तो यही होगा, ये ओरिजिन और पार्टिकल यहाँ, तो ये इसका पोजीशन वेक्टर। लेकिन मैं इस पोजीशन वेक्टर को लेके ANGULAR MOMENTUM लिखने बैठ गया ना तो जीवन निकल जाएगा। अभी अभी मैंने तुम्हें चार पाँच सवाल फील करा के समझाया है, तुम्हें यहाँ से लिखना, ये इसका पोजीशन वेक्टर, चलो आर कोई दिक्कत नहीं है, और ये इसकी वेलोसिटी you cos theta, तो इसका मोमेंटम हो जाएगा M U cos theta, M U cos theta. अब मेरी बात सुनना बेटा, इस ओरिजिन के रिस्पेक्ट में ANGULAR MOMENTUM लिखने के लिए हमें पता है कि वेलोसिटी का कंपोनेंट are की तरफ ले लो और पूरा आर से मल्टीप्लाई कर दो, या आर का component velocity sorry sorry perpendicular ले लो और वेलोसिटी से मल्टीप्लाई कर दो। मतलब मैं ये कहना चाह रहा कि इस आर का दो कंपोनेंट होगा, एक आगे की तरफ देखो, ये आगे की तरफ आएगा आर एक्स, अरे ट्रायंगल बनेगा ना यार, और आर का परपेंडिकुलर ये आएगा। तो मुझे अगर ये मिल जाए, ये, ये परपेंडिकुलर वाला, अरे R parallel to what P, R perpendicular to what P. Momentum किधर है सर? एक्स में। कैसे पता? क्योंकि एग्जैक्टली मैक्सिमम हाइट पे ऑब्जेक्ट एक्स में चल रहा, एग्जैक्टली मैक्सिमम हाइट पे ऑब्जेक्ट एक्स डायरेक्शन में चल रहा, तो मोमेंटम एक्स में है। तो ANGULAR MOMENTUM लिखने के लिए पोजीशन वेक्टर का वाई कंपोनेंट ले लो। देख भाई फिर से मैं फील करा रहा, शायद तुम्हें आ रहा, ये आर जो है आर का दो कंपोनेंट होगा, ये आर पैरेलल, ये होगा बेटा आर पैरेलल टू पी। क्यों? क्योंकि पी भी एक्स में और आर भी एक्स में, तो ये नहीं आएगा काम, ये काम आएगा। और ये असल में है कितना, तो ध्यान से देखा तो इस आर का दो कंपोनेंट, ये परपेंडिकुलर वाला और ये बेस वाला, यही तो होगा ट्रायंगल। देखो आर हाइपोटेन्यूज, इसका बेस वाला कंपोनेंट एक एक्स के पैरेलल है और वाई वाला कंपोनेंट परपेंडिकुलर है, तो ये ले लेता हूँ मैं आर परपेंडिकुलर, और ये होगा कितना मैक्सिमम हाइट के बराबर। एंगुलर मोमेंट डायरेक्ट तुम लिख सकते हो एक्स वाला momentum M U cos theta, क्योंकि पूरा मोमेंटम एक्स में था, तो यहाँ से ओरिजिन का जो परपेंडिकुलर कंपोनेंट आएगा आर के मोमेंटम के, वो है एच, एच एच से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये होगा बेटा M U cos theta U square sine square theta by two G. यहाँ से एम तो चलो कांस्टेंट है, एम यू का power three sine square theta into cos theta divided by two G, ये आएगा ANGULAR MOMENTUM। कहाँ पे लिखा है ये ANGULAR MOMENTUM? Exactly maximum height पे जब पार्टिकल था। अब बेटा यहाँ पे देखना अप्रोच ANGULAR MOMENTUM लिखने का कैसे चेंज होता है। जब पार्टिकल पॉइंट ऑफ स्ट्राइक पे होगा तो इस तरफ होगा उसकी वेलोसिटी we, जितने से फेंका था उतने से जाके टकराएगा। यू से प्रोजेक्ट किया था और HORIZONTAL से थीटा बनाया तो HORIZONTAL से थीटा बनाएगा। अब जब इसका ANGULAR MOMENTUM मैं लिखूँगा, क्या मजा आने वाला है देखना इधर। यहाँ से ये जो पोजीशन वेक्टर होगा वो R position vector exactly range के बराबर होगा, जब क्योंकि पार्टिकल जैसे ही कोलाइड कर रहा होगा ग्राउंड पे तो पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन से पॉइंट ऑफ स्ट्राइक का जो डिस्टेंस होता है, पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन से पॉइंट ऑफ स्ट्राइक का जो डिस्टेंस होता है वही रेंज होता है। अब ये तो हो गया पोजीशन वेक्टर पूरा का पूरा रेंज, लेकिन वेलोसिटी देखो एक्स वाई प्लेन में, देखो यहाँ पे मोमेंटम एक्स में, वेलोसिटी एक्स में, तो आर एक्स वाई प्लेन में था, तो मैंने मोमेंटम को नहीं छोड़ा, जो एक्स में है उसको मत छेड़ो, जो एक्स वाई प्लेन में उसका वाई कंपोनेंट लो, ये एक्स तो ये वाई, ये एक्स तो ये वाई। अब देखना ये एक्स में है तो इस मास एम और वेलोसिटी you momentum हो गया एम यू, इस एम यू का ये कंपोनेंट आएगा M U sine theta, M U sine theta, इस एम यू का थीटा पे कंपोनेंट आएगा एम यू कॉस थीटा। मोमेंटम हो गया एम वी, एम यू और इसका एक्स कंपोनेंट। अब जिधर पोजीशन उधर ही वेलोसिटी, तो ये काम नहीं आएगा, परपेंडिकुलर वाला काम आएगा, तो ANGULAR MOMENTUM होगा M U sine theta into range R. बताओ मैं मजा आया कि नहीं? ये आएगा आपका ANGULAR MOMENTUM। आईआईटी में ये पूछा था कि ANGULAR MOMENTUM किसी टी टाइम पे क्या होगा। अब देखो किसी टी टाइम पे ANGULAR MOMENTUM प्रोजेक्टाइल पाथ पे, किसी भी टी टाइम पे ANGULAR MOMENTUM लिखोगे तो ये है तुम्हारा u और एंगल थीटा। किसी भी टी टाइम पे पार्टिकल मान लो यहाँ है तो उसकी वेलोसिटी इधर होगी और उसका पोजीशन वेक्टर ये होगा। अब तुम्हारे प्राण निकल जाएंगे इसको लिखने में। कैसे सर? तो किसी भी टी टाइम पे आपको आर निकालना पड़ेगा, ये भी एक्स वाई प्लेन में, ये भी एक्स वाई प्लेन में। तो ANGULAR MOMENTUM लिखना बहुत मुश्किल है। तो अब क्या करें, सेकेंड मेथड यूज करेंगे तो शायद आसान हो जाए। सेकेंड मेथड कौन सा, टॉर्क लिख लेते हैं। तो टॉर्क कैसे लिखेंगे, तो देखो कुछ भी हो जाए इस पे ग्रेविटेशनल फोर्स तो एमजी नीचे ही लगेगा। हाँ सर, एमजी नीचे लगेगा। ग्रेविटेशनल फोर्स की डायरेक्शन एमजी नीचे की तरफ रहेगा। अब ग्रेविटेशनल फोर्स बेटा नीचे, टॉर्क लिखने के लिए अपन लिखते हैं फोर्स परपेंडिकुलर और आर परपेंडिकुलर, ये दोनों एक दूसरे से परपेंडिकुलर होना चाहिए। तो फोर्स तुम्हारा पूरा का पूरा वाई में है तो उसको रहने दो एमजी। अब इस पोजीशन वेक्टर का एक्स कंपोनेंट ले लो, इस पोजीशन वेक्टर का एक्स कंपोनेंट ये होगा, और किसी भी टाइम में पार्टिकल एक्स में कितना चला है वो आप लिख सकते हो एक्स की वेलोसिटी u रहा, ये रहा, तो एक्स एक्सिस की वेलोसिटी हो जाएगी u cos theta, x axis की वेलोसिटी हो जाएगी u cos theta, x axis की वेलोसिटी हो जाएगी देखो u cos theta, और डिस्टेंस आपको निकालना है, देखो x की वेलोसिटी u cos theta और एक्सेलरेशन कुछ x में होता नहीं, तो u cos theta into t multiply कर दोगे तो ये डिस्टेंस आ जाएगा, ये डिस्टेंस आ जाएगा। तो ये पोजीशन वेक्टर का x कंपोनेंट आ गया, देखो ये x component perpendicular to the force है, तो mg into u cos theta into t, देखो u cos theta into t, ये आ गया r perpendicular to force. Torque लिखने के लिए फोर्स और पोजीशन वेक्टर परपेंडिकुलर होना चाहिए, तो ये आ गया। अब हमें ANGULAR MOMENTUM लिखना है, तो हम जानते हैं torque is equal to the dl by dt, इसको लिख दो dl by dt, तो dl by dt is equal to m g u cos theta into t. अब ये dt उधर चला जाएगा तो dl इज इक्वल टू आएगा m g u cos theta t into d t. अब इसका जब इंटीग्रेशन करोगे तो आपको पता है dl का इंटीग्रेशन होगा L, और ये सारा टर्म कांस्टेंट है, एम जी यू तो स्पीड ऑफ प्रोजेक्शन था, थीटा जब थ्रो किया था एंगल ऑफ प्रोजेक्शन था, टी इंटू डी टी का इंटीग्रेशन हो जाएगा टी स्क्वायर बाई टू। तो ANGULAR MOMENTUM is proportional to t square, तो variation of ANGULAR MOMENTUM with respect to time parabolic होगा, मतलब कंप्लीट जर्नी में ANGULAR MOMENTUM इंक्रीज होगा। कई बार बच्चे कंफ्यूज होते हैं, उनको लगता है पहले ANGULAR MOMENTUM बढ़ा बाद में कम हो गया, लेकिन ऐसा नहीं है, ANGULAR MOMENTUM पैराबोलिकली बढ़ रहा है। ठीक है बेटा, ANGULAR MOMENTUM पैराबोलिकली बढ़ रहा है। Object of mass है moving with velocity v naught. अब मजा आएगा, एक ऑब्जेक्ट है मास का जो वी नॉट स्पीड से चल रहा, on the straight line of this equation, straight line के इस इक्वेशन पे चल रहा, then find ANGULAR MOMENTUM about origin, origin से ANGULAR MOMENTUM बताना है। अब भाई सुनना अच्छे से, ये सवाल मैंने सॉल्व थोड़ा कर दिया, ऐसा नहीं करना था मुझे। ये सवाल है, स्ट्रेट लाइन पे चल रहा, पढ़ा सवाल पढ़ो। Object of mass m moving with velocity v naught on a straight line, equation of straight line is this. Oh हो हो हो, sorry sorry sorry, root under three x plus four, root under three x plus four. Then find angular momentum about origin. Origin के रिस्पेक्ट में ANGULAR MOMENTUM निकालो। तो सबसे पहले बेटा सवाल पढ़ने के बाद हमें क्या करना पड़ेगा? सर सवाल करने के बाद आपको डायग्राम बनाना पड़ेगा। स्ट्रेट लाइन जिस पे पार्टिकल चल रहा है वो ड्रॉ करना पड़ेगा, और स्ट्रेट लाइन ये रहा जिस पे पार्टिकल मैंने ड्रॉ किया। मान लो ये पार्टिकल है एम और we velocity चल रहा है, ये दिया है, मास है moving with velocity v, v naught है सर, we not, चलो we not. अब स्ट्रेट लाइन का जो इक्वेशन है उसके करस्पॉन्डिंग ग्राफ में इंटरसेप्ट पॉजिटिव है, देखो 4, और <clears throat> ये स्लोप को बताएगा y बराबर mx plus c से कंपेयर करेंगे तो tan theta is equal to root three, तो theta is equal to 60 degree, तो ये होगा बेटा 60 डिग्री। अगर ये 60 डिग्री है, अगर ये 60 डिग्री है, अब यहां से किताबों में जो सॉल्यूशन करते हैं वही मजदूरी वाला जो मैंने आपको सिखाया है कि वो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालते हैं, लेकिन हमें निकालने की जरूरत नहीं। ये मास एम, ये मास एम और इसकी वेलोसिटी इधर we not, तो अच्छे से देखना यहां पे निकालने के लिए फिर ये डिस्टेंस आपको पता नहीं है क्योंकि आपको इंटरसेप्ट वाई पता है, तो ये भी मत निकालो, छोड़ दो। तुम यहां आओ और यहां पे बताओ अगर ये इंटरसेप्ट 4 है तो एक्स एक्सिस के साथ स्ट्रेट लाइन कितना एंगल बना रहा था सर? ये 60 डिग्री बना रहा था। फील करना बेटा, फील करना, तुम्हें एकदम मजा आने वाला है। देखना इस बात को कि ओरिजिन यहाँ है। अब पार्टिकल जब यहाँ था तो ये इसकी पोजीशन वेक्टर, तो आर बोलो क्या हो जाएगा 4, यहां से डिस्टेंस 4। अब ये वेलोसिटी इस तरफ होगा we not, velocity इस तरफ होगा, स्ट्रेट लाइन पे इसी लाइन पे चल रहा है, वेलोसिटी इस तरफ होगा we not. अब ये तुम्हारा पोजीशन वेक्टर वाई में, तो मोमेंटम का एक्स कंपोनेंट लोगे और मोमेंटम का एक्स कंपोनेंट होगा we not cos 60, तो ANGULAR MOMENTUM आएगा m v naught cos 60 into four, या जाएगा तुम्हारा कॉस 60 की वैल्यू कितनी होती है बेटा, one by two, one by two से टू कटेगा, टू एम we not. अब तुम चाहो तो जिस तरीके से निकलवाना निकाल लो, दो लाइन में तो आंसर नहीं आएगा और चार पांच छह लाइन में करके लाओगे आंसर यही आएगा। सर ये क्या कर रहे हो आप, मुझे समझ नहीं आ रहा। तो मैं तुम्हें समझाता हूं, देख फोर, मैं तुम्हें समझाता हूं। ये एंगल एक्स एक्सिस 60 बना रहे थे, हमें पता है, ये मास एम वी वेलोसिटी चल रहा है। अब इसको निकालने के कई सारे तरीके क्यों हैं, इसलिए हैं क्योंकि तुम्हें चाहिए आर का कंपोनेंट we की तरफ या वी का परपेंडिकुलर कंपोनेंट, सॉरी वेलोसिटी का परपेंडिकुलर कंपोनेंट टू आर या आर का परपेंडिकुलर कंपोनेंट टू we. तो वेलोसिटी इस एक्स लाइन पे है, तो तुम चाहो तो यहां से वेलोसिटी को इसी में रखो और इससे परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये निकाल लो, वेलोसिटी के परपेंडिकुलर। वो निकालने के लिए यहाँ पे ट्रायंगल थ्योरम लगाना पड़ेगा। ठीक है सर, निकाल तो लेंगे लेकिन मजा नहीं आएगा। सर यहाँ पे क्यों नहीं निकाला? तो यहाँ पे ये वेलोसिटी तो हमें पता वी नॉट, मास भी एम, वेलोसिटी भी वी नॉट, लेकिन ये डिस्टेंस हमें निकालना पड़ेगा कि ये नहीं है मुझे एक्स एक्सिस पे स्ट्रेट लाइन कहाँ कट करा वो नहीं पता, लेकिन वाई एक्सिस पे चार पे कट करा ये हमें पता है। तो वहाँ जाओ ना, जब यहाँ पे पार्टिकल होगा तो इसकी पोजीशन वेक्टर चेंज हो रही है हमेशा, कोई दिक्कत नहीं, ये फोर होगा और ये वेलोसिटी है, उसका एक्स कंपोनेंट हमको लेना पड़ेगा कि पोजीशन वेक्टर वाई में है। एक्स कंपोनेंट लेके सीधा आंसर आ गया। <laughs> समझ आया कि नहीं आया? अच्छा, अब यहाँ पे समझना, पार्टिकल ट्रांसलेशन के साथ साथ, यहाँ पे ट्रांसलेशन के साथ साथ प्योर रोटेशन में भी हो सकता है। तो प्योर रोटेशन का ANGULAR MOMENTUM मैंने आपको बताया आई ओमेगा, लेकिन प्योर रोलिंग मोशन में अगर ANGULAR MOMENTUM लिखना है, प्योर रोलिंग मोशन में ANGULAR MOMENTUM, ANGULAR MOMENTUM in pure rolling motion, ANGULAR MOMENTUM, momentum in pure rolling motion. तो प्योर रोलिंग मोशन में ANGULAR MOMENTUM कैसे लिखेंगे देखना बेटा। मान लो एक ऑब्जेक्ट ये ओमेगा से घूम रहा और वी वेलोसिटी से चल रहा, और मैं यहाँ से बैठ के ओरिजिन से बैठ के इसका ANGULAR MOMENTUM लिखना चाह रहा हूँ। तो ANGULAR MOMENTUM देखो, जब मुझे मैं यहाँ पे बैठ के देख, बैठूँगा तो मुझे अपने ये सेंटर ऑफ मास के अबाउट घूमता हुआ दिखाई देगा। हाँ सर, सेंटर ऑफ मास के अबाउट घूमता हुआ दिखाई देगा। और इसके घूमने का जो एंगुलर स्पीड है, तो मैं यहाँ से बैठ के देखो, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, कहीं से बैठ के देखोगे तो मैं ओमेगा से घूमता हुआ दिखाई देगा। तो ANGULAR MOMENTUM जब लिखेंगे तो ANGULAR MOMENTUM रोटेशन वाला पार्ट का प्लस ANGULAR MOMENTUM ट्रांसलेशन वाला पार्ट का, ऐसे लिखेंगे। अब ये रोटेशन वाला पार्ट का ANGULAR MOMENTUM होगा I centre of mass into omega, बस। सेंटर ऑफ मास के अबाउट उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितनी है इंटू ओमेगा। ये इस बात पर डिपेंड नहीं करता कि तुम कहाँ से देख रहे हो, मतलब बॉडी के बाहर से तुम कहीं से भी देखो तुमको इतने से चलता हुआ घूमता हुआ दिखाई देगा। तो ये टर्म हमेशा आई सी एम इंटू ओमेगा होता है, प्लस ये होगा आपका <clears throat> R vector cross P vector. अब ये जो आर है वो कहाँ से लेंगे, तो आर अपन ये पोजीशन वेक्टर जहाँ से बैठ के देख रहे हो वहाँ से लेंगे। ये आपका पोजीशन वेक्टर जहाँ से आप बैठ के देख रहे हो वहाँ से अपन लेंगे आर। जहाँ से बैठ के देखो, ये ओरिजिन से बैठ के देखोगे तो ये ANGULAR MOMENTUM अबाउट ओरिजिन आएगा। तो ओरिजिन के रिस्पेक्ट में, ओरिजिन के रिस्पेक्ट में जो उसका पोजीशन वेक्टर होगा वो अपन आर लेंगे, इंटू उसके ANGULAR MOMENTUM से क्रॉस प्रोडक्ट कर देंगे। तो ये लीनियर, परफेक्ट लीनियर मोशन की वजह से जो आएगा वो है। और रोटेशन का हमने अलग निकाल के रख लिया। रोटेशन का तुम यहाँ बैठ के देखो तो भी ओमेगा से घूमता हुआ दिखाई देगा, लेकिन यहाँ बैठ के देखो तो आर चेंज हो जाएगा, यहाँ बैठ के देखो तो आर चेंज हो जाएगा। समझ आ रहा है ये बात? ANGULAR MOMENTUM लिख के दिखाता हूँ मैं यहाँ पे, तुम्हें समझ आ जाएगा। मान लो एक ऑब्जेक्ट है, मास एम, मोमेंट ऑफ इनर्शिया आई। अब इसका ANGULAR MOMENTUM हमें लिखना है ओरिजिन के रिस्पेक्ट में। तो अच्छे से देखना, जब मैं ओरिजिन के रिस्पेक्ट में जीरो कॉमा जीरो के रिस्पेक्ट में लिखूँगा ANGULAR MOMENTUM, तो मुझे ये आई मोमेंट ऑफ इनर्शिया का ऑब्जेक्ट अपने सेंटर ऑफ मास के अबाउट ओमेगा से घूमता हुआ दिखाई दे रहा है, वो भी क्लॉकवाइज। ANGULAR MOMENTUM axial vector होता है अंदर की तरफ, तो ये लिखूंगा मैं I omega, I about centre of mass, of course I about centre of mass into omega, क्योंकि सेंटर ऑफ मास से घूमता हुआ दिखाई दे रहा है, जहां से घूमता हुआ दिखाई देगा उसी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया, और ये आएगा अंदर की तरफ क्रॉस प्लस। अब हो गया इसका रोटेशन मोशन, अब लीनियर मोशन का देखूंगा तो पोजीशन वेक्टर बेटा ये लोगे तो सही, लेकिन देखो वेलोसिटी एक्स में है, तो इस पोजीशन वेक्टर का वाइथ कंपोनेंट लो, इस पोजीशन वेक्टर का वाइथ कंपोनेंट बोलो क्या आएगा बी, तो लिखोगे एम वी बी। अब इसका डायरेक्शन सर, तो डायरेक्शन फर्स्ट वेक्टर की तरफ हाथ रखो पोजीशन की तरफ, और सेकंड वेक्टर की तरफ घुमाओ। अरे आर क्रॉस बी होता है तो फर्स्ट वेक्टर की तरफ हाथ रखो, सेकंड वेक्टर की तरफ घुमाओ, ANGULAR MOMENTUM अंदर आएगा, मतलब ये भी अंदर एम बी वी। वाह यार बहुत सही लिखा है। अच्छा अगर मैं यहां बैठ के देखूं तो इस बी पॉइंट पे, तो ANGULAR MOMENTUM at point B बताओ क्या होगा। तो यहां से बैठ के देखोगे तो तुम्हें ये पार्टिकल सीधा इसी लाइन पे चलता हुआ दिखाई दे रहा है, तो पोजीशन वेक्टर और वेलोसिटी में एंगल हो गया जीरो, मतलब इसका परपेंडिकुलर कंपोनेंट डिफाइन ही नहीं हो पाएगा। इस वजह से ट्रांसलेशन वाला पार्ट का ANGULAR MOMENTUM जीरो, लेकिन घूमता हुआ तो तुम्हें यहां से भी दिखेगा, तो इसका ANGULAR MOMENTUM हो जाएगा simple I C M into omega. देख भाई एक ही ऑब्जेक्ट ANGULAR MOMENTUM दो पॉइंट के अबाउट अलग लगा है। अच्छा सर यहां से बैठ के देखिए तो ए से, तो ANGULAR MOMENTUM about ए मजा आ जाएगा लिखने में, देखना ए के अबाउट ANGULAR MOMENTUM लिखोगे तो ये पूरा का पूरा ये डिस्टेंस होगा बी के बराबर, देखो ना यहां से पूरा डिस्टेंस बी तो होगा, तो ये बी परपेंडिकुलर और इसकी परपेंडिकुलर वेलोसिटी, तो सीधा लिखोगे I C M into omega rotation वाला तो ठीक है, और plus M V B cross, मतलब आप देखो तो ओरिजिन और ए के पॉइंट ANGULAR MOMENTUM सेम आया है, ओरिजिन और ए के पॉइंट ANGULAR MOMENTUM सेम आया है। चलो इस सवाल में देखें तो थोड़ा और फील आएगा। मान लो यहाँ पे ANGULAR MOMENTUM तुम लिख रहे हो, ये पार्टिकल है अपने सेंटर ऑफ मास के अबाउट घूम रहा है, मास है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया आई है, घूम ऐसे रहा है, जा ऊपर रहा है, तुम्हें ओरिजिन के रिस्पेक्ट में लिखना है, अच्छे से लिखना है एकदम। ये वाला पार्ट उसका हो गया, ये अच्छे से लिखना। सबसे पहले मैं ए के अबाउट लिखना चाहता हूँ, ये पॉइंट ए है, इसको ओ बोल देता हूँ, इसको बी बोल देता हूँ। मैं ना ए पे ज़्यादा इंटरेस्टेड हूँ, ए के अबाउट ANGULAR MOMENTUM बोलो तो इस ए पॉइंट के अबाउट ANGULAR MOMENTUM देखोगे तो पोजीशन वेक्टर ए से देखोगे तो ये पोजीशन वेक्टर और वेलोसिटी वाई में, तो बोलोगे position vector and velocity parallel हो गया, ANGULAR MOMENTUM जीरो, तो zero plus I C M into omega. Ramlal confuse हो जाएगा, बोलेगा सर ये गलत लिखा है क्या, आपने काटा है मतलब ये गलत है, आपने काटा है मतलब ये गलत है, ये गलत है, ये गलत है, ये गलत नहीं है, मैंने ऐसे ही काटा है, एक्स एक्सिस को दिखाने के लिए काटा था। इसको वापस आ जाओ और इधर आ जाओ, ये एक्स एक्सिस को बता रहा है। देखो आई सी एम और डायरेक्शन किधर होगा, अंदर की तरफ, ये आएगा बेटा अंदर मतलब क्रॉस। ए के पॉइंट ANGULAR MOMENTUM लिखा है।
अब अगर ओ के अबाउट लिखते हो तुम, ओ के about, angular momentum about O, तो देखो बेटा <clears throat> यहाँ से एम वी मोमेंटम उसका वाई में है तो डिस्टेंस एक्स वाला लेंगे, ये मेरे काम का डिस्टेंस है और ये डिस्टेंस ए, तो लिखोगे इससे एम वी ए, डायरेक्शन किधर होगा तो आर वेक्टर वेलोसिटी ऊपर तो बाहर, तो ये आएगा dot plus I C M, I C M into omega, और ये होगा आपका अंदर। कैसे? ओमेगा अंदर। और अगर तुम बी पॉइंट के अबाउट लिखते हो तो ANGULAR MOMENTUM यही आएगा, जो ए के अबाउट आएगा वही ANGULAR MOMENTUM किसके अबाउट आएगा, बी के अबाउट आएगा। ठीक है बेटा, तो आज के लेक्चर में हमने ANGULAR MOMENTUM डिफाइन किया है प्योर ट्रांसलेशन मोशन में, प्योर रोटेशन मोशन में और प्योर रोलिंग मोशन में, और मैंने इसके आपको <clears throat> बहुत सारे न्यूमेरिकल भी कराए हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे कंजर्वेशन ऑफ ANGULAR MOMENTUM। ठीक है बेटा, धन्यवाद।